Hello crashers, welcome to Crashup YOLO series. और आज हम पढ़ने वाले हैं हीट इंजन्स और रेफ्रिजरेटर्स के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे कि किसी भी साइक्लिक थर्मोडायनेमिक प्रोसेस की एफिशिएंसी किस तरीके से कैलकुलेट की जा सकती है। फिर हम पढ़ेंगे कार्नट हीट इंजन के बारे में जो हमारे सिलेबस में है, जिसके बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हम सॉल्व करने वाले हैं। और आगे देखेंगे कि अगर कार्नट हीट इंजन को ही मैं उल्टा कर दूँ, है ना, तो वो बन जाता है एक हीट पंप, जो कि हमारे रेफ्रिजरेटर्स होते हैं। उसके भी बहुत सारे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, देखेंगे ये एफिशिएंसी क्या होती है, कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस क्या होता है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है। मेरा नाम Vikrant Kirar है और अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Crashup एग्जिस्ट करता है ताकि सभी तक highest quality education absolutely free में पहुंच सके, ताकि सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिले अपनी ज़िंदगी को बदल पाने की, आगे बढ़ पाने की। अगर आपको भी ऐसा लगता है कि एजुकेशन वो टूल है जिसकी हमें सबसे ज़्यादा आज ज़रूरत है, तो प्लीज़ इस मिशन में मुझे सपोर्ट करो, crashup को सपोर्ट करो। उसके लिए आपको इस क्यूआर कोड को स्कैन करके कुछ अमाउंट डोनेट करना है, या फिर डोनेशन के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स है उसका भी यूज़ कर सकते हो, जैसे पेपैल, पेट्रियन और भी बहुत सारे लिंक्स वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। साथ में इस सेशन की कलरफुल नोट्स की पीडीएफ भी एब्सोल्युटली फ्री है, उसको भी आप डाउनलोड करो। सारे के सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में। Now let's begin the video. Efficiency of a cyclic process. Cyclic process क्या होता है? हमने देखा था कि हमारे पास जब भी पीवी डायग्राम होता है उसमें यहाँ से शुरू हुए, घूम फिर के आ जाओ, यहीं पर साइकिल कंप्लीट होती है। तो कभी हमारे पास गैस इस तरीके से एक्सपैंड होती है, कभी कंप्रेस होती है, कभी उसे हम गर्म करते हैं, कभी वो हीट रिजेक्ट करती है तो सराउंडिंग में हीट चली जाती है। इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं। ये हमारे कोई खास काम का डायग्राम है नहीं। हम यहाँ पर एक इस तरीके से कोई भी प्रोसेस बनाते हैं, थर्मोडायनेमिक प्रोसेस। मान लो ये हमारा एक साइक्लिक थर्मोडायनेमिक प्रोसेस है। इस तरीके से हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं वन से और वहीं पर वापस आ जाते हैं। ऑलराइट, अब इस साइक्लिक प्रोसेस के लिए हम कुछ वैल्यूज़ रख सकते हैं, जैसे फॉर द साइक्लिक प्रोसेस हमें पता है फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की इक्वेशन क्या हो जाएगी, Q is equal to W plus delta U. Alright, यहाँ पे बताओ हीट सप्लाइड, ये Q की वैल्यू क्या है। अब देखो जब भी हम कभी प्रोसेस करते हैं तो कई बार हम इसको हीट सप्लाई करते हैं ना, दिस इज Q1। कई बार वो रिजेक्ट करता है हीट, दिस इज Q2। ठीक है, साथ में इसका कुछ वर्क डन होता है। वर्क डन क्या होता है, ये वाला जो एरिया है वो होता है work done by the gas. तो इसको भी लिख देते हैं, area is equal to work done. Alright, अच्छा किसी भी साइक्लिक प्रोसेस में यहाँ से शुरू होकर फिर यहीं आ गया, तो इंटरनल एनर्जी में चेंज साइक्लिक प्रोसेस में हमेशा ज़ीरो होता है ना, दिस इज साइक्लिक प्रोसेस. ठीक।
तो मैं क्या लिख सकता हूँ, मैं यहाँ से लिख सकता हूँ क्यू नेट जो हमने हीट सप्लाई करी वो क्या है, इतनी तो हमने दी और इतनी इसने रिजेक्ट करी, तो ओवरऑल जो नेट हमने दी, यहाँ पे मैं नेट वर्ड भी लिख देता हूँ, उसकी वैल्यू होती है Q one minus Q two is equal to W. Okay, अच्छा एक बात बताओ, अब मुझे एफिशिएंसी डिफाइन करनी है तो मुझे लिखना पड़ेगा एफिशिएंसी इज इक्वल टू मैंने कितनी हीट दी और उसके करस्पॉन्डिंग मुझे कितना वर्क मिला, उसका कुछ रेशियो होगा। तो ऊपर आ जाता है हमारे पास वर्क और नीचे आ जाता है क्यू सप्लाइड। वर्क कितना हुआ है वो तो इस एरिया के बराबर ही हुआ है, यहाँ से उस वर्क की वैल्यू आ जाती है Q one minus Q two, है ना, ये कितना हो जाएगा Q one minus Q two. Energy conservation से हमें ये पता चला है। ऑलराइट, अच्छा हीट हमने सप्लाई कितनी करी है, देखो बोला जा सकता है कि नेट हीट सप्लाइड इज इतना, पर एक्चुअली अब अगर आप सोचोगे इसको मैं हीट दे रहा हूँ तो मैं जब क्यू वन हीट देता हूँ तो मैं यहाँ से बिजली के ऊपर पैसे खर्च करता हूँ और यहाँ से उसको हीट देता हूँ, या अगर मैं इसे गर्म करके हीटिंग प्रोवाइड करता हूँ तो उसके लिए मुझे फ्यूल के पैसे देने पड़ते हैं। तो मेरे जो काम की जो मैंने सप्लाई करी है वो तो है क्यू वन, और ये क्यू टू तो इसने सराउंडिंग को रिजेक्ट कर दी है ना, वो गई कहीं, it's lost into the surrounding, वो मेरे किसी काम की नहीं है, नॉन रिकवरेबल है, मैं उसका कुछ कर नहीं पाऊँगा, राइट। तो यहाँ पर क्यू सप्लाइड हो जाएगी सिर्फ क्यू वन, हमारे पास यहाँ पर आती है वैल्यू सिर्फ क्यू वन, और इसी को आप सिंप्लीफाई करोगे तो यह था one minus Q two upon Q one, और यही है एफिशिएंसी का फॉर्मूला किसी भी साइक्लिक प्रोसेस में। बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारे ईटा की वैल्यू हमेशा वन से छोटी ही आएगी क्योंकि क्यू वन और क्यू टू पॉजिटिव है, है ना। ये डायरेक्शन मैंने इस तरीके से बनाया कि क्यू वन और क्यू टू पॉजिटिव ही हमको लेने। ओके, और रियल लाइफ में आप देखोगे कि हमारे पास जो क्यू टू होता है वो कभी भी ज़ीरो नहीं हो पाता, कोई भी साइक्लिक प्रोसेस करते हैं अनलेस हम ज़ीरो केल्विन पे जाकर के हीट रिजेक्ट करें, जो कि रियल लाइफ में अचीवेबल ही नहीं है, तो फिर क्यू टू ज़ीरो नहीं होता। तो इसीलिए this is always less than one. In real life eta is always less than, यही हमें समझना था। Efficiency of a cyclic process, तो इसके लिए एक बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल करेंगे। हमारे पास एक पीवी डायग्राम है, इसमें सबसे सिंपल साइकिल जो मेरे दिमाग में अभी आ रही है वो हो जाएगी यहाँ से यहाँ चलो एक स्ट्रेट लाइन में, है ना, ए से बी गए, बी से फिर आइसोथर्मल चले जाओ यहाँ पर, वहाँ से यहाँ वापस आ जाओ इस तरीके से। ये है पॉइंट सी, इस तरीके से हमारे पास प्रोसेस है। कुछ वैल्यूज़ रखते हैं, ये है हमारा वी नॉट, ये है हमारा पी नॉट, ये है हमारा टू पी नॉट, ये है हमारा टू वी नॉट। ऑलराइट, अच्छा जब पी नॉट वी नॉट है, इस वक्त मैं अगर बोल दूँ टेम्परेचर था टी नॉट, क्या कोई मुझे बता सकता है यहाँ पर टेम्परेचर यहाँ पर टेम्परेचर क्या होगा? पहली बात तो दोनों जगह का टेम्परेचर सेम रहने वाला है। क्यों? क्योंकि एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, सेम टेम्परेचर रहने वाला है। इस पॉइंट पर देखो आ, हमारे पास प्रेशर डबल हो गया है जबकि वॉल्यूम कांस्टेंट था, है ना। इस प्रोसेस में प्रेशर डबल हो गया है, वॉल्यूम सेम था। P V is equal to N R T होता है। प्रेशर डबल हो गया है, अगर टेम्परेचर डबल हुआ होगा तभी प्रेशर डबल हो सकता है। तो यहाँ पे आ जाता है हमारे पास टू टी नॉट. क्योंकि इस पूरे में टेम्परेचर सेम रहने वाला है, यहाँ पे भी टेम्परेचर हो जाएगा टू टी नॉट. सारी की सारी चीज़ें हमने पता कर ली। अब हम इसकी एफिशिएंसी निकालने के लिए तैयार हैं। तो हम प्रोसेस बाय प्रोसेस चलेंगे और फिर इसकी एफिशिएंसी निकाल लेंगे। ऑलराइट, सबसे पहले मैं स्टार्ट करूँगा ए बी, यहाँ से यहाँ तक। कौन सा प्रोसेस है ये? देखो यहाँ से जब मैं यहाँ जा रहा हूँ तो वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो इसको लिख देंगे आइसोकोरिक प्रोसेस। जब ये आइसोकोरिक प्रोसेस है, इसमें हमारे पास वर्क डन की वैल्यू आ जाने वाली है ज़ीरो, है ना। तो ऐसे नहीं लिखते हैं, पूरी की पूरी हम फर्स्ट लॉ की इक्वेशन लिख देंगे, Q is equal to W plus delta U। यहाँ पर वर्क डन ज़ीरो है, और क्योंकि देखो टेम्परेचर बड़ा है, टी नॉट से टू टी नॉट हो गया, डेल्टा यू पॉजिटिव हो गई, है ना, जिसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, हाँ इसकी वैल्यू आ जाती है N C V delta T which is equal to N C V delta T कितना है, two T naught minus T naught, है ना, ये हो जाता है two T naught minus T naught, और इसी की वैल्यू आ जाती है N C V T naught. This is Q one. इसको मैं बोल देता हूँ, इस तरफ मेरे पास हीट मैंने इसको सप्लाई करी, मैग्नीट्यूड है Q one. All right, work कितना हुआ, वर्क तो हमें पता है ज़ीरो है, this is W one, W one is equal to zero. अब हम देखेंगे next process which is B से सी। यहाँ से जब मैं यहाँ आ रहा हूँ तो ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, लिख दो इसको आइसोथर्मल प्रोसेस। इक्वेशन लिखेंगे Q is equal to W plus delta U। इस बार सेकंड प्रोसेस है तो डब्ल्यू टू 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 लिख दो सब। ऑल राइट, आइसोथर्मल प्रोसेस में क्या होता है, टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, यानी कि इंटरनल एनर्जी में कोनो चेंज नहीं आएगा, ई हो जाता है ज़ीरो। क्या मैं डब्ल्यू टू पता कर सकता हूँ, है ना, वो पता चल गया तो क्यू टू पता चल जाएगा। डब्ल्यू टू होता है वर्क डन आइसोथर्मल प्रोसेस में, यानी कि ये वाला एरिया, और इसका फॉर्मूला हमें पता है, डब्ल्यू टू की वैल्यू आ जाती है N R T L N V two by V one. Values रखना शुरू करते हैं, इसकी वैल्यू हो जाएगी N आर, टेम्परेचर कितना है यहाँ पर, टी नॉट नहीं है, टू टी नॉट है, यहाँ हम रखेंगे two T naught multiplied by L N of final volume कितना है, टू वी नॉट, तो यहाँ आ जाएगा टू वी नॉट, यहाँ पे आ जाएगा वी नॉट, two V naught minus upon divided by V naught, इसकी वैल्यू आ जाती है two N R T naught L N two. ठीक, इससे हमें पता चल जाता है Q two is equal to W two is equal to, ये एक वैल्यू आ गई। ठीक है, यहाँ पर हमने कुछ हीट दी है, वो है क्यू टू। अब देखते हैं प्रोसेस नंबर थ्री हमारा जो है C two A, C two A कौन सा प्रोसेस है, ये है आइसोबैरिक कंप्रेशन, वॉल्यूम कम हो गई है, दिस इज आइसोबैरिक। ऑलराइट, जल्दी से यहाँ पे इक्वेशन लिखेंगे Q three is equal to W three plus delta U of three. Alright, यहाँ पे वर्क डन कितना हो जाएगा, देखो यहाँ से यहाँ आए हैं तो वर्क डन पहली बात तो नेगेटिव होगा, इस एरिया के बराबर होगा, नहीं तो आप सीधे फॉर्मूला लगा दो पी डेल्टा वी, उससे भी सेम वैल्यू आने वाली है। कितनी है, प्रेशर कितना था पी नॉट, डेल्टा वी कितना है two V naught minus V naught, तो वो भी आ जाता है पी नॉट वी नॉट, ये हो जाता है माइनस का P naught V naught, negative आएगा वर्क डन, ठीक है, प्लस डेल्टा यू थ्री कितना है, इसकी चेंज इन इंटरनल एनर्जी कितनी है, तो वो वैल्यू आ जाती है N C V delta T, है ना, ये तो स्टेट फंक्शन होता है, N C V delta T, इसकी वैल्यू हमें लिखनी है तो वो आ जाता है N C V, final temperature है टी नॉट, इनिशियल टेम्परेचर था टू टी नॉट, ये है फाइनल टी नॉट, ये था इनिशियल टू टी नॉट। हम इस तरीके से हैं, यहाँ से इसकी वैल्यू आ जाती है, देखो आप फिर से देखो ये एन सी वी, ये फिर से बचता है टी नॉट, ये है पी नॉट वी नॉट, तो इसको आप लिख सकते हो एन आर टी नॉट, है ना, पी नॉट वी नॉट को हम क्या लिख सकते हैं, एन आर टी नॉट, ये बन जाता है हमारा minus N R T naught minus N C V T naught, which is equal to minus N R plus C V times T naught. और ये जो आर प्लस सी वी होता है ये क्या हो जाता है, सी पी, है ना, मेयर्स रिलेशन से, तो ये हो जाता है actually minus N C P T naught. तो ये हमारे पास क्यू थ्री भी आ गया। ये मैं डायरेक्टली भी निकाल सकता था, डायरेक्टली मैं कैसे निकाल लेता, यहाँ पर देखो आइसोबैरिक प्रोसेस है, heat supplied is equal to N C P delta T, यही तो डेफिनेशन है सी पी। तो इस तरीके से भी निकालता तो डायरेक्टली ये आंसर था, लेकिन मुझे डब्ल्यू थ्री भी पता करना था तो मैंने वो भी पता कर लिया। ऑल राइट, टाइम आ गया है एफिशिएंसी निकालने का। एफिशिएंसी का फॉर्मूला होता है work done net divided by heat supplied.
वर्क डन टोटल कितना है, W one plus W two plus W three divided by heat हमने सप्लाई कितनी करी है। देखो ये जो क्यू थ्री थी, हमारी thermodynamics की इक्वेशन में क्या होता है, हम क्या साइन कन्वेंशन बोलते हैं, Q three is the heat supplied to the system. हमने नेगेटिव अमाउंट में हीट सप्लाई करी है, एक्चुअली में मुझे यहाँ से जो एनर्जी मिली है वो बाहर निकली होगी, तो हम तो सिर्फ हीट सप्लाइड यहाँ पे कंसिडर करने वाले हैं। तो हम यहाँ पर कंसिडर करेंगे जो हमने दी है Q1 और Q2 हमने दी है Q1 plus Q2। Values रखना शुरू करते हैं। हमारे पास W1 की वैल्यू है, देखो यहाँ पर है ज़ीरो, W2 की वैल्यू क्या है, W2 की वैल्यू आती है ये, ये यानी कि ये, और W3 की वैल्यू क्या है, W3 की वैल्यू है ये। हमारे पास ऊपर जो आ जाता है न्यूमरेटर में zero plus two N R T naught L N two minus P naught V naught है ना, minus P naught V naught को मैंने एन आर टी नॉट लिख दिया था, minus N R T naught divided by heat supplied में हम सिर्फ Q1 और Q2 को कंसिडर करेंगे। Q1 की वैल्यू आती है N C V T naught और Q2 की वैल्यू आ जाती है एग्जैक्टली इसके बराबर, तो ये हो जाता है N C V T naught plus ये वाली पूरी की पूरी टर्म आ जाएगी यहाँ पे two N R T naught L N two. यहाँ पर देखो आप ध्यान से, ये एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या आ रहा है, एन से एन सारे के सारे कट जाएंगे, है ना, और ये जो सी वी है वो भी आर की टर्म्स में ही होता है, क्या होता है एफ बाई टू आर, तो यहाँ पर सारे के सारे आर भी कैंसिल आउट हो जाएंगे। यहाँ पर देखो इस तरीके से आर से आर, आर, यहाँ पर भी आर कट जाएगा, हमारे पास बचता है सिर्फ एफ बाई टू। और क्या चीज़ कैंसिल आउट हो गई, हमारा टी नॉट से टी नॉट से टी नॉट से टी नॉट भी कैंसिल आउट हो गया। हमारे पास ऊपर बचता है two L N two minus one, नीचे डिनोमिनेटर में बचता है two L N two plus F divided by two. अब आप मोनो एटॉमिक गैस के लिए पता कर सकते हो कि इस पर्टिकुलर प्रोसेस की एफिशिएंसी क्या होगी। तो मोनो एटॉमिक के लिए एफ की वैल्यू रख दो थ्री, फिर मैं यहाँ पे लिख दूँ mono atomic L N two की वैल्यू होती है अप्रॉक्सीमेटली पॉइंट सिक्स नाइन थ्री। इसको यूज़ करोगे और आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो वैल्यू आ जाती है अप्रॉक्सीमेटली पॉइंट वन थ्री थ्री। ये हमारी एफिशिएंसी आ रही है इस पर्टिकुलर साइक्लिक प्रोसेस के लिए। अगेन बहुत सिंपल है, हमने हर एक प्रोसेस को अलग-अलग देखा, सभी के लिए हमने हीट सप्लाइड और वर्क की वैल्यू पता कर ली, हीट सप्लाइड और वर्क की वैल्यू पता कर ली, हीट सप्लाइड और वर्क की वैल्यू पता कर ली, ऑलराइट। और फिर उन सभी को इस तरीके से रखना है कि जो हीट रिजेक्ट हुई है उसको हम इग्नोर कर देंगे। Work done net divided by heat supplied, simplify करोगे तो हमेशा आपको इस तरीके का आंसर मिल जाएगा। और एक क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
Find how efficiently the given cycle converts supplied heat into useful work. The working fluid is an ideal monatomic gas. तो यहाँ पे हमें दे ही दिया है मोनोएटॉमिक गैस है, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू हो जाती है यहाँ पर थ्री। इससे आप सी वी सी पी सब पता कर सकते हो। प्रोसेसेस क्या है हमारे पास, कुछ आइसोकोरिक हैं, कुछ आइसोबेरिक हैं, तो हमारे सारे के सारे काम सी पी और सी वी में हो जाने चाहिए। वर्क डन या तो ज़ीरो होगा या फिर पी डेल्टा वी होगा, इस तरीके से आप पता कर सकते हो। बहुत ही अच्छा और बहुत ही सिंपल सवाल है। तो आप कैसे स्टार्ट करोगे, यहाँ पर मान लो हमारे पास टेम्परेचर था टी नॉट, ठीक है, इस तरीके से मानो। उसके बाद आप यहाँ पे बाकी जगह के टेम्परेचर्स पता करो, सारे टेम्परेचर आ जाएंगे तो आप हीट को N C P delta T के हिसाब से निकाल सकते हो बड़ी आसानी से। और जो वर्क डन है इसमें बड़ी ही आसानी से निकल जाएगा। वर्क डन होता है हमारा एरिया एनक्लोज्ड, वो यहाँ पे बड़ी आसानी से फाइंड कर सकते हैं ना, पिछले केस में नहीं था वो आसान, इस बार आसान है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का आंसर आता है 15.4%। कैसे आया, सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम टेम्परेचर मार्क करेंगे, ठीक है। टेम्परेचर्स मार्क करने के लिए अगर ये मेरे पास वैल्यू थी T naught, temperature T naught था, यहाँ पर देखो हमारे पास प्रेशर डबल हो गया कांस्टेंट वॉल्यूम पे, टेम्परेचर भी डबल हुआ होगा, तो यहाँ पर हमारे पास सीधे सीधे आ जाता है temperature two times T naught. Similarly यहाँ पर आप देखोगे तो प्रेशर सेम था, वॉल्यूम डबल हो गया, देखो वी से टू we हो गया, यानी यहाँ भी टेम्परेचर डबल हुआ होगा। यहाँ टी नॉट था तो यहाँ भी हो जाता है हमारा टेम्परेचर टू टी नॉट। और फिर से आप सेम लॉजिक से देखोगे, यहाँ से जब आप इस तरीके से एक्सपैंड करो, सेम प्रेशर पे वॉल्यूम डबल हो गई है, तो P V is equal to N R T में हमारा प्रेशर कांस्टेंट है, वॉल्यूम डबल हो रहा है क्योंकि टेम्परेचर डबल हुआ होगा। अब पहले ही ये टू टी नॉट है तो उसका डबल यहाँ पर हो जाएगा फोर टी नॉट। सिमिलरली आप यहाँ से ऊपर देखोगे तो भी पता चलेगा टेम्परेचर डबल हो रहा है और टू टी नॉट का डबल फोर टी नॉट ही होता है, सेम ही आंसर आना था, एक पॉइंट के दो टेम्परेचर तो हो नहीं सकते। ठीक है, हम स्टार्ट करेंगे work done by the gas. Work done उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, एनक्लोज्ड एरिया, है ना, साइक्लिक प्रोसेस है तो उसका फ़ायदा हम उठाएंगे। कौन सा एरिया है वो, ये वाला एरिया, और इस एरिया की वैल्यू आ जाती है, ग्राफिकली हम देख सकते हैं, this length multiplied by this length. ये कितना है हमारा we not, ये कितना है हमारा पी नॉट, है ना, तो ये आ जाता है वी नॉट पी नॉट, या फिर आप इसको पी नॉट वी नॉट लिख लो, P naught V naught, okay. अच्छा यहाँ पर देखो हमारे पास P naught V naught is equal to N R T naught है, इसी को मैं लिख देता हूँ is equal to N R T naught, बहुत सिंपल।
ठीक, अब हमें देखना है हमने हीट सप्लाई करी है, कितनी करी है। चार प्रोसेस है, वन टू थ्री फोर, चारों के लिए हीट सप्लाई देख लेते हैं। Q1 की वैल्यू हो जाएगी, देखो फटाक फटाक से फॉर्मूले से पता चलेगा। Q1 कौन सा प्रोसेस है, आइसोकोरिक की वैल्यू हो जाएगी heat supplied is equal to N C V delta, है ना। तो एन यहाँ पर एन आएगा, सी वी कितना होता है एफ बाई टू आर, तो ये अच्छा भी सी वी रहने देता हूँ। डेल्टा टी कितना है, two T naught minus T naught, जाता है two T naught minus T naught which is equal to N C V T naught. ठीक, क्यू टू हमारे पास यहाँ पर इस प्रोसेस में कितनी है हीट दी गई है, ये क्या है, आइसोबैरिक कांस्टेंट प्रेशर वाला प्रोसेस है, तो यहाँ पे हो जाएगा is equal to N C P delta T which is equal to N C P. Temperature में डिफरेंस कितना है, फाइनल है फोर टी नॉट, इनिशियल था टू टी नॉट, हो जाएगा four T naught minus two T naught which is equal to two N C P T naught, है ना। इस तरीके से हमारे पास आंसर आ जाता है। ठीक, जल्दी से क्यू थ्री देख लो। क्यू थ्री की वैल्यू कितनी हो जाती है, यहाँ से यहाँ आए हैं, ये आइसोकोरिक प्रेशर प्रोसेस है, तो ये हो जाएगा N C V delta T, again N C V. Final temperature कितना है टू टी नॉट, तो ये हो जाएगा two T naught minus initial temperature ज़्यादा था इस बार, है ना, तो ये हो जाता है फोर टी नॉट, इसकी वैल्यू आ जाती है minus two N C V T naught. और क्यू फोर की वैल्यू आप चेक करोगे तो वो आ जाएगी N C P delta T, क्योंकि आइसोबैरिक प्रोसेस है ये वाला, इसमें हमारे पास वैल्यू आ जाएगी N C P, final temperature है टी नॉट, इनिशियल टेम्परेचर था टू टी नॉट, तो ये आ जाता है minus N C P T naught. कुछ हीट पॉजिटिव आई है, कुछ हीट नेगेटिव आई है। जैसे ये दो नेगेटिव हैं, इसका मतलब यहाँ पर हीट सिस्टम ने रिलीज़ की होगी इस तरीके से, यहाँ पर हीट हमने ऐड करी है सिस्टम में। अब हमारे पास बड़ी ही आसानी से हम एफिशिएंसी का फॉर्मूला निकाल लेंगे। Efficiency is equal to work divided by heat supplied, है ना। वर्क डन कितना आया था हमारा, वर्क डन की वैल्यू आई थी एन आर टी नॉट, दिया जाता है N R T naught divided by heat supplied कितनी है। पहले तो बताओ इन चारों हीट में से कौन कौन सी सप्लाई करी है हमने, ये दोनों, इन दोनों को हम काउंट नहीं करेंगे, इन दोनों को ही यहाँ पे डिनोमिनेटर में ऐड कर देना है, हमें Q one plus Q two कर देना है ना। इसकी वैल्यू आ जाती है N C V T naught plus two N C P T naught. देखो क्या क्या चीज़ें कैंसिल आउट हो गई, टी नॉट सारे के सारे कट गए, एन सारे के सारे कट गए, हमारे पास ऊपर आ जाता है आर, डिनोमिनेटर में आता है C V plus two C P. अच्छा, अगर मेरे पास डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री है, सी वी की वैल्यू कितनी होती है, सी वी होता है थ्री बाई टू आर, या फिर उसको मैं वन पॉइंट फाइव आर भी लिख सकता हूँ। तो this is equal to.
R upon one point five R plus two multiplied by C P कितना होता है, सी वी प्लस आर, तो ये होता है टू पॉइंट फाइव आर। इसकी वैल्यूज़ भी लिख देता हूँ मैं, C V is equal to three by two R which is equal to one point five R, C P is equal to five by two R which is equal to two point five R. ना तो यही वैल्यूज़ हमने यहाँ पर रख दी हैं, तो हमारे पास ये आ जाता है। अगेन आप देखोगे आर से आर से आर सारे के सारे आर कैंसिल आउट हो जाते हैं, हमारे पास ये वैल्यू आ जाती है one divided by one point five plus two into two point five यानी कि फाइव। एफिशिएंसी आ जाती है हमारी one divided by six point five, या फिर आप इसी को लिख सकते हैं टू अपॉन थर्टीन, या फिर यही वैल्यू आ जाती है पॉइंट वन फाइव फोर, या फिर एफिशिएंसी को ही लिखने का और एक तरीका होता है फिफ्टीन पॉइंट फोर परसेंट ये हमारा इंजन है। बहुत ही अच्छा सवाल था, न्यूमेरिकली हम इसको सॉल्व भी बड़ी सिंप्लिसिटी के साथ कर पाए हैं, है ना। हमें ध्यान क्या रखना है इस प्रोसेस में, क्योंकि सीपी और सीवी का हम यूज़ कर पाए, आइसोकोरिक और आइसोबैरिक प्रोसेसेस ही हैं, तो हमने हीट ऐसे निकाल ली और साइक्लिक प्रोसेस का यूज़ करते हुए हमने नेट वर्क डन एक झटके में एरिया एनक्लोज से पता कर लिया, फटाक से वैल्यूज रखी, हमारा आंसर आ गया। अब आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क क्वेश्चन, आपको बताना है कि अगर यहाँ पर मोनो एटॉमिक गैस की जगह डायटॉमिक गैस होती, उस केस में हमारी एफिशिएंसी कितना आती, तो वो आप ज़रूर कमेंट करो। थर्मोडायनेमिक्स का हमने जीरोथ लॉ पढ़ा, फर्स्ट लॉ भी पढ़ लिया, और अब बारी आ गई कि हम सेकेंड लॉ भी पढ़ लें। सेकेंड लॉ वैसे physics में हमें उतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, लेकिन समझना पड़ेगा कि सेकेंड लॉ की ज़रूरत क्यों पड़ी। तो देखो हमारा जो फर्स्ट लॉ था वो था एनर्जी कंजर्वेशन पे based, it was based upon energy conservation. तो अब एनर्जी कंजर्वेशन से बहुत सारी चीज़ें हम बोल देते हैं, हाँ यार यहाँ पर एनर्जी कंजर्व होगी, लेकिन क्या रियल लाइफ में वो चीज़ हो भी सकती है या नहीं, ये हमें पता नहीं चलता है। तो इसका एक बहुत ही अच्छा सा एग्जाम्पल है। मान लो मेरे पास यहाँ पर इस तरीके से दो ब्लॉक हैं और दोनों का टेम्परेचर है टी नॉट, इसका भी टेम्परेचर है टी नॉट। मान लो यहाँ से थोड़ी सी हीट इस तरफ चली जाए क्यू अमाउंट से, तो उसके बाद क्या होगा, हम देखते हैं कि थोड़ी देर बाद, मतलब इस तरीके से अगर हीट ट्रांसफ़र हुआ है तो हमारे पास यहाँ पर टेम्परेचर टी नॉट से थोड़ा सा कम हो जाएगा, है ना। इसको हम क्या बोलते हैं, ये हो जाएगी हमारी कोल्ड और ये बन जाएगी हमारी हॉट। हम बोल सकते हैं फर्स्ट लॉ के हिसाब से कि energy lost, energy lost is equal to energy gained.
ठीक, लेकिन क्या रियल लाइफ में ऐसा होता है? हमारे पास मान लो ये पेंसिल ही है, है ना, वैसी ही दिख रही है, इसके दो हिस्से हैं और ये वाला हिस्सा थोड़ी सी एनर्जी इधर दे दे, ये वाला ठंडा हो जाए, ये वाला गर्म हो जाए, क्या कभी ऐसा होता है? नहीं। तो हमें फर्स्ट लॉ से ये पता चलता है कि अगर मैं यहाँ से हीट इस तरफ फ्लो करता हूँ तो ये कितना ठंडा हो जाएगा, ये कितना गर्म हो जाएगा। हीट जितनी एक ने लूज़ करी है उतनी हीट दूसरा गेन करेगा, एनर्जी हमेशा कंजर्व रहेगी। लेकिन वहाँ पे ये नहीं पता चलता कि direction of flow of heat कैसे है। सेकेंड लॉ हमें बताता है कि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि हमारे पास इस तरीके से हीट ट्रांसफ़र होने लग जाए अपने आप और एक ठंडी हो जाए और एक गर्म हो जाए। तो यही हमारी फर्स्ट लॉ की लिमिटेशन थी कि हमें डायरेक्शन के बारे में कुछ पता नहीं चलता है। इसी को हम लिख लेते हैं। हमारे पास पहली जो लिमिटेशन आ जाती है, first law does not tell us about the direction of heat transfer. अच्छा, फर्स्ट लॉ के हिसाब से और एक चीज़ है, मान लो मेरे पास कहीं पर इस तरीके से हीट एनर्जी है तो मैं उसको वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकता, कर सकता हूँ पर हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ नहीं कर सकता। वो हम देखने भी वाले हैं अभी आने वाले टाइम में कैसे, क्यों, क्या होता है। लेकिन इस चीज़ को आप समझो कि मान लो मेरे पास वर्क है, है ना, यूज़फुल वर्क। वर्क मतलब कोई मैं मैकेनिकल एनर्जी, कहीं पे काइनेटिक एनर्जी स्टोर्ड है, है ना, जैसे मैं हाथ घिस रहा हूँ तो मैं मैकेनिकल वर्क कर रहा हूँ, वो वर्क हंड्रेड परसेंट कन्वर्ट हो जाता है हीट में, है ना। यहाँ से अगर मैं हीट में कन्वर्ट करूँगा तो हंड्रेड परसेंट हीट में कन्वर्ट हो जाता है। और फर्स्ट लॉ के हिसाब से इसका उल्टा भी ट्रू होना चाहिए कि हंड्रेड परसेंट हीट को आप वर्क में कन्वर्ट कर सको, लेकिन एक्चुअली रियलिटी में ऐसा होता नहीं है। लेट्स से सिर्फ सेवेंटी परसेंट को ही हम वर्क में कन्वर्ट कर पाते हैं। और फिर से मैं चाहूँ तो इसको हंड्रेड परसेंट हीट में कन्वर्ट कर दूंगा, लेकिन अब वापस मैं इसको फिर से हंड्रेड परसेंट नहीं कर पाता, तो इसका भी और छोटा सेवेंटी परसेंट और इसका मान लो वो फिर से वर्क में कन्वर्ट हो पाएगा। तो इस तरीके से हमारे पास क्वालिटी ऑफ एनर्जी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखो वर्क जो होता है ना उसको हम हाई क्वालिटी की एनर्जी बोलते हैं, हीट थोड़ा लोअर क्वालिटी एनर्जी होती है। तो हमारे पास हाई क्वालिटी एनर्जी को हम लो क्वालिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन लो क्वालिटी को कम्प्लीटली हाई क्वालिटी एनर्जी में कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो फर्स्ट लॉ जहाँ पर हमारे पास बात करता है एनर्जी कंजर्वेशन की, यानी कि quantity of energy, second law बात करेगा हमारा क्वालिटी ऑफ एनर्जी की, है ना। लेकिन इसको भी हम लिख लेते हैं, हमारे काम की यहाँ पर एक टर्म आ जाती है। First law can not tell us that why heat can not be completely converted into work. या फिर हम बोल सकते हैं हमारे जो हीट इंजन्स होते हैं, वाई, अभी हम उसकी पढ़ेंगे, why efficiency is always less than one for heat engines. Heat engine क्या करता है? हीट एनर्जी को वर्क में कन्वर्ट करता है और वो हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी से नहीं कर पाता, सिर्फ सेवेंटी परसेंट इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में कर पा रहा है। तो यही कुछ लिमिटेशंस थी जो सेकेंड लॉ उसको एड्रेस करता है। सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics, इसमें हम बात करते हैं कि हीट का फ्लो का डायरेक्शन क्या होगा, क्यों हॉट से कूल की तरफ ही हीट फ्लो होती है, उल्टा क्यों नहीं होता है। लेकिन आप इसको कैलकुलेट कैसे करोगे, इसकी इक्वेशंस कैसे बनाओगे? तो इक्वेशन बनाने से पहले हम उन दो स्टेटमेंट्स को देख लेंगे जिन पे बेस्ड हमारा सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics है। वैसे physics में हमें वो इक्वेशन भी ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ एफिशिएंसी कैलकुलेट करनी होती है जो हम ऑलरेडी करना सीख चुके हैं। लेकिन पहले उन दो स्टेटमेंट्स को लिख लेते हैं जिन पे बेस्ड हमारा सेकेंड लॉ ऑफ thermodynamics है। पहला स्टेटमेंट है Kelvin Planck statement. Kelvin Planck statement, no process, कौन सा प्रोसेस है ये? Thermodynamic process. No process is possible whose sole result is absorption of heat from a reservoir and the complete conversion of the heat into work. Okay, इसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर बोला क्या जा रहा है, मान लो हमारे पास एक हीट रिजर्वायर है इस तरीके से, यह है टेम्परेचर हाई। यहाँ से कभी भी ऐसा कोई भी प्रोसेस एग्जिस्ट नहीं कर सकता जो यहाँ से इस तरीके से कुछ हीट ले, है ना। मान लो यहाँ पे हमारे पास कोई हीट इंजन है जिसमें कुछ प्रोसेस होता है और वो हीट ले और इसको कम्प्लीटली हंड्रेड परसेंट वर्क में कन्वर्ट करे, ऐसा पॉसिबल हो ही नहीं सकता। इसका मतलब यहाँ पर ज़रूर हमें कुछ हीट को रिजेक्ट करना पड़ेगा ना, तो दिस इज क्यू रिजेक्टेड।
जो कि ज़ीरो नहीं हो सकती, कुछ ना कुछ आपको रिजेक्ट करनी पड़ेगी। और जब आप हीट को रिजेक्ट करते हो, है ना, कोई चीज़ गर्म है वहाँ से हीट ली, कुछ काम किया, उसे वर्क निकाल दिया, हीट इंजन काम कर रहा है, और इसको रिजेक्ट करेगा तो वो एक लोअर टेम्परेचर पे, ठंडी जगह पे ही तो ट्रांसफ़र कराएगा, वापस वहाँ पे थोड़ी भेज सकता है, है ना। तो ये होता है एक लोअर टेम्परेचर पे, दिस इज टी लो, इस तरीके से आप लिख सकते हो टी हाई टी लो। ओके, दूसरा जो हमारा स्टेटमेंट है वो एक्चुअली इसका उल्टा है, है ना। उसमें क्या बोला जाएगा, यहाँ से लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर पे कभी भी हीट अपने आप फ्लो नहीं हो सकती। हो सकती है यहाँ से हीट इस तरीके से फ्लो हो सकती है, अपने आप नहीं होगी। उसको करने के लिए हमें यहाँ पर से कुछ वर्क ऐड करना पड़ेगा, है ना। यहाँ से देखो हीट ऊपर से आ रही थी तो उससे हम थोड़ा सा वर्क निकाल लेते हैं। दूसरा केस होगा कि यहाँ से हीट को ऊपर भेजने के लिए हमें थोड़ा सा वर्क ऐड करना पड़ेगा। वही हो जाता है हमारा Clausius statement. Clausius statement, Clausius statement क्या हो जाएगा, no process is possible whose sole result, sole result यानी कि उसका सिर्फ एक ही परिणाम हो सकता है, सोल मतलब only one. No process is possible whose sole result is transfer of heat from a colder object to a hotter object. अब इसमें क्या होगा, हमारे पास यहाँ पर मान लो कुछ टी कोल्ड, अच्छा ये कोल्ड कर दो इसको, T C T O L D T cold, कुछ कोल्ड टेम्परेचर पे हमारे पास बॉडी है और यहाँ से हमें हॉट टेम्परेचर टी हॉट पर हमें एनर्जी को ट्रांसफ़र करना है। ठंडी बॉडी से गर्म बॉडी पर क्या हीट ट्रांसफ़र हो सकता है? उल्टा होता है इस तरीके से, ऐसे नहीं होता है। तो कोई भी ऐसा प्रोसेस एग्जिस्ट नहीं कर सकता। प्रोसेस कहाँ पे होता है? कोई हमारे पास हीट इंजन या हीट पंप होते हैं, उनमें ये सब प्रोसेसेस होते हैं। और अगर आपको ये करना है, यहाँ से आपको हीट को ट्रांसफ़र कराना है इस तरीके से, तो आपको कुछ ना कुछ वर्क ऐड करना ही पड़ेगा। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि दोनों ही सेम बातें बोल रहे हैं। अगर हमें यहाँ से हीट को पहुँचाना है लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर पर, तो मुझे कुछ ना कुछ वर्क ऐड करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा वर्क इज़ एडेड, है ना।
दूसरी चीज़, यहाँ से कोई मशीन नहीं बना सकता मैं इस तरीके से, कोई प्रोसेस नहीं हो सकता जो हंड्रेड परसेंट वर्क को कन्वर्ट कर दे। तो work will be less than hundred percent. Hundred percent of what, यहाँ से जो भी हीट आई है उसका हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता, कुछ रिजेक्ट करनी ही पड़ेगी। तो Q rejected will be more than zero. तो हमें बस यही चीज़ समझनी है, बहुत ही सिंपल है। अब आगे चलते हैं, कैलकुलेशन स्टार्ट करते हैं। हीट इंजन्स की किसी भी कैलकुलेशन में जाने से पहले हम कुछ बातें समझ लेंगे कि हीट इंजन होता क्या है। देखो, हीट इंजन का मतलब है कि वो हीट से चलता है इंजन, और इंजन चलता है मतलब वो कुछ वर्क करता है, कुछ मैकेनिकल वर्क में कन्वर्ट करता है। मान लो मेरे पास यहाँ पे थोड़ा सा पेट्रोल है, उसको मैं जला दूँ तो उससे कुछ हीट निकलती है, लेकिन उस हीट को यूज़ करके मैं कार को सीधे आगे नहीं कर सकता। हीट को मतलब उस पेट्रोल को हम एक इंजन में डालते हैं, वहाँ पर कुछ प्रोसेसेस होते हैं, कोई गैस कंप्रेस करी जाती है, फिर उसमें धमाका होता है, वो एक्सपेंड होती है, एक्सपेंशन होता है वहाँ पे, उसके कारण पिस्टन मूव करता है। तो बेसिकली कुछ प्रोसेसेस वहाँ पर इन्वॉल्व होते हैं। वो इंटरनल कंबशन इंजन होता है जो एक तरीके का हीट इंजन ही है। ऑलराइट, तो यहाँ पर भी हमारे पास सिंप्लीफाइड फॉर्म में देखा जाए तो कुछ यहाँ पर प्रोसेसेस होंगे और उसके हिसाब से हम हीट इंजन बनाते हैं। हीट इंजन्स में आपने एक डाउट आपके मन में आएगा कि हीट इंजन्स हमेशा साइक्लिक प्रोसेसेस होते हैं, है ना। तो always cyclic processes, always cyclic processes. तो ये साइक्लिक प्रोसेस ही क्यों होते हैं? साथ में हमने और एक चीज़ पढ़ी थी कि ऑलवेज, है ना, जो भी हीट इंजन होते हैं उसकी एफिशिएंसी लेस देन वन होती है। तो आज मैं सवाल उठाना चाहता हूँ कि ऐसा क्यों होता है। अब एक बात बताओ, मान लो मैं यहाँ पर एक छोटा सा इस तरीके से प्रोसेस कंसिडर करूँ, मैं यहाँ पर था, यहाँ से मैं इस तरीके से आ गया, ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, आइसोथर्मल एक्सपेंशन है। यहाँ पर मैं इक्वेशन लिखूंगा Q is equal to W plus delta U। Isothermal process है तो इंटरनल एनर्जी में कोई चेंज नहीं होगा, टेम्परेचर बदल ही नहीं रहा, जीरो। तो हमारे पास work done is equal to Q आ जाता है। एफिशिएंसी पता करो, यहाँ पे एफिशिएंसी होगा work divided by heat supplied. इसकी वैल्यू देखो, यहाँ पर मुझे पता है work is equal to Q होता है, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी this is equal to Q divided by Q, cut जाएंगे और यहाँ पे इसकी वैल्यू आ जाती है वन। तो ना ही ये साइक्लिक प्रोसेस है, ना ही इसकी एफिशिएंसी वन से कम है, इसकी एफिशिएंसी भी हंड्रेड परसेंट आ गई। तो मैं इसको हीट इंजन क्यों नहीं बोल देता? इसका कारण है, ये हीट इंजन क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि यार ये एक वन ऑफ प्रोसेस है, है ना, एक बार होगा लेकिन ये बार बार नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इसकी जो इनिशियल कंडीशन है वो फाइनल कंडीशन के बराबर नहीं है। तो यहाँ पे हमारे पास ये चीज़ सबसे ज़्यादा समझने की है कि नॉट साइक्लिक प्रोसेस।
है ना, इसीलिए ये हीट इंजन नहीं है। Initial state is not equal to final state, इसका मतलब नॉट अ हीट इंजन। अच्छा, तो ये प्रोसेस हो कैसे गया है? यहाँ पर देख करके तो सब सही लग रहा है कि मेरे पास एफिशिएंसी भी वन आ रही है, है ना, ये चल क्या रहा है? तो देखो यहाँ पर आप ध्यान से देखो, ये जो प्रेशर है और ये जो प्रेशर है दोनों डिफरेंट है। ये मान लो मेरा पी नॉट था तो ये हो जाएगा मेरा two P naught for an example. तो हमारे पास एक्चुअली हो क्या रहा है, इसको थोड़ा विजुअलाइज करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर मेरे पास एक इस तरीके से रिजर्वायर होगा, बहुत सारी गैस होगी टू पी नॉट प्रेशर पे। यहाँ पर मैंने मान लो कुछ इस तरीके से टरबाइन शरबाइन लगा रखा है, है ना, और दूसरी तरफ मेरे पास इस तरीके से सिर्फ पी नॉट प्रेशर है, गैस हो गई। यहाँ से गैस इस तरफ आती है, घूमती है, यहाँ पर इसको टरबाइन को घुमाती है, इस तरफ निकल जाती है। इस तरफ हायर प्रेशर है तो इस तरफ फोर्स लगाती रहेगी, निकलती जाएगी और इस तरफ चली जाएगी। बहुत सही है। अब जब ये इस तरफ घुमाती है, वर्क डन करती है, तो उसकी इंटरनल एनर्जी कम होती है, टेम्परेचर गिर जाता है, लेकिन प्रोसेस आइसोथर्मल है तो ये यहाँ कहीं सराउंडिंग से हीट एब्जॉर्ब करती है, है ना, हीट एब्जॉर्ब कर लेगी यहाँ से इस तरीके से, इस तरीके से absorbs heat to maintain temperature is equal to constant. और हम यहाँ पर फर्स्ट लॉ की इक्वेशन से देखते हैं Q is equal to W, तो हमारे पास heat absorbed is equal to work done आ गया। लेकिन ये सस्टेनेबल नहीं है ना। यहाँ पर टू पी नॉट का मान लो मेरे पास इनफाइनाइट गैस होती और यहाँ पर एक इनफाइनाइट रिजर्वायर होता, तो मैं ऐसा इंजन लगा के चला देता, यहाँ डायनामो लगाता, अपनी बिजली आराम से चलाता, मेरा काम हो जाता। लेकिन ऐसा नहीं होता। अगर रियल लाइफ में होता तो यहाँ पर कुछ रिजर्वायर होता, जैसे ही यहाँ से गैस जाती ये प्रेशर ड्रॉप होता, और यहाँ पर भी कुछ कहीं जा ही रही है तो वहाँ पर प्रेशर बढ़ता। तो एक टाइम आता उसके बाद ये इंजन अपने आप रुक जाता है, ये कंटिन्यू नहीं हो सकता है, है ना। तो हम लिख देते हैं this can not sustain forever as we do not have infinite reservoir of gases at P naught and 2P naught.
है ना। तो एक टाइम आएगा जब इसका प्रेशर कम हो जाएगा, एक टाइम आएगा इसका प्रेशर इधर का बढ़ जाएगा और फिर हम एक्चुअली इस प्रोसेस से डेविएट हो जाएंगे, ये प्रोसेस रुक जाने वाला है। इसीलिए इसको हीट इंजन नहीं काउंट किया जाता। ये एक अपने आप में एक साइड का प्रोसेस है, हीट इंजन ये नहीं बन सकता, ठीक है। तो इसीलिए अब देखो, मुझे मान लो इसको आ, बनाना ही है कि इसको मैं हीट इंजन बनाना चाहता हूँ, तो क्या करूँगा, यहाँ पर से मैं गैस को फिर लूँगा और इस तरफ लेके आऊँगा, और जब मैं इस गैस को इस तरफ लेके आऊँगा तो मुझे उसको कंप्रेस करना पड़ेगा, है ना, उसका प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा। तो मैं ये जो यहाँ से यहाँ तक आया था उसको मैं फिर से देखो पहले इस तरफ लाऊंगा और फिर इस तरफ लेके आऊँगा, है ना। पहले उसको कंप्रेस करूँगा और फिर उसको इस तरीके से गर्म कर दूंगा, तो मैं फिर से यहाँ आ जाऊँगा, है ना, मेरी गैस यहाँ पर आ जाएगी। अब फिर से ये वाली चीज़ चालू जाएगी। तो इन दी एंड मुझे एक साइकिल बनानी ही पड़ेगी, तभी वो बहुत देर तक चल सकती है, नहीं तो थोड़ी देर में फंस हो जाएगी, वह चलेगी नहीं, राइट। तो मेरे पास बहुत सारे ऑप्शंस हो सकते हैं यहाँ से वापस जाने के। दूसरा ऑप्शन हो सकता है कि मैं रिटर्न पाथ यहाँ से कहीं यहाँ पे बना देता हूँ। ये अगर मेरा एक साइड का प्रोसेस है, ये एक पॉसिबल रिटर्न पाथ है, दिस पॉसिबल रिटर्न पाथ। या फिर और भी प्रोसेस पाथ हो सकते हैं, ऐसे मैं लेके जाऊँ, कुछ और हो सकता है, ज़ीरो प्रेशर तो खैर हो नहीं सकता, इस तरीके से कुछ कर दूँ, यहाँ से थोड़ा सा लाऊँ, फिर एडियाबेटिकली उसको कंप्रेस कर दूँ। बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, अलग अलग ऑप्शंस बन सकते हैं, बहुत तरह की साइकिल बनेंगी। हमको पढ़नी है सिर्फ एक साइकिल जिसमें एफिशिएंसी मैक्सिमम होती है, जितनी हो सकती है उतनी हो जाती है। और वो कौन सी साइकिल है? वो है कार्नट साइकिल। तो हम पढ़ने वाले हैं कार्नट हीट इंजन। Heat engines बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सा टॉपिक है। हमें बहुत तरह के साइक्लिक प्रोसेस होते हैं, उन पर सभी पे आप हीट इंजन बना सकते हो, सबकी एफिशिएंसी अलग अलग कैलकुलेट करोगे तो आपको पता चलेगा कि जो मैक्सिमम पॉसिबल एफिशिएंसी है वो कार्नट हीट इंजन में मिलती है। कार्नट साइकिल को फॉलो करो तब होती है। अब कार्नट साइकिल ही क्यों है, बाकी साइकिल्स क्यों नहीं है, ये हमारे स्कोप से बहुत बाहर है, हमें उस प्रोसेस में नहीं जाना है। लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ी सी हिंट देना चाहूँगा कि कार्नट साइकिल ही सबसे ज़्यादा एफिशिएंट क्यों है। तो इसमें सबसे पहले तो लेट्स थिंक अबाउट इट कि अगर मुझे सबसे ज़्यादा एफिशिएंट हीट इंजन बनाना है तो उसको किस तरीके से बना सकता हूँ, इनएफिशिएंसी कहाँ से आती है या इरिवर्सिबिलिटी कहाँ से आती है। तो अगर thermodynamics का सबसे बेसिक देखें कि कौन सी चीज़ रिवर्सिबल है कौन सी चीज़ इरिवर्सिबल है, तो उसमें हमें पता चलता है कि अगर हीट गर्म से ठंडे पे ट्रांसफ़र हो रही है तो ये तो पॉसिबल है, ठंडे से गर्म पे नहीं जा सकती है, है ना। तो कभी भी हीट ट्रांसफ़र होगा और उसके बीच में कोई टेम्परेचर डिफरेंस होगा तो वो इरिवर्सिबल चीज़ हो जाएगी, है ना। तो हमारे पास जितने भी हीट ट्रांसफ़र होंगे वो सेम टेम्परेचर पे होने चाहिए। तो to make a reversible heat engine, heat transfer should happen with delta T is equal to zero. अब सीधी सी बात आती है कि अगर टेम्परेचर डिफरेंस ज़ीरो है तो हीट ट्रांसफ़र होगा ही नहीं। तो बेसिकली हमारे सारे के सारे प्रोसेस है इसीलिए क्वाजी स्टैटिक होते हैं, इतना धीरे होते हैं, थोड़ा सा डेल्टा टी कर दो तो बहुत धीरे धीरे हीट जाएगी, है ना। इस तरीके से हमें चीज़ें सॉल्व करनी होती है। अच्छा, जब हम हीट, अ, इंजन बनाएंगे तो हमारे पास एक हॉट टेम्परेचर होता है, कोल्ड टेम्परेचर होता है, इसको बोलते हैं हम हॉट रिजर्वायर। वहाँ से हम एनर्जी लेते हैं और यहाँ पर हम एनर्जी रिजेक्ट करते हैं, तो इसको हम बोलते हैं सिंक। तो हमारे पास दो टेम्परेचर्स होते हैं यूजुअली, ये हो जाएगा टी हॉट और नीचे हो जाएगा हमारे पास टी कोल्ड। ये हमारा हीट इंजन है। यहाँ से हमारे पास हीट का फ्लो होता है, उसको मैं बोल देता हूँ क्यू इन, और यहाँ से हमारे पास हीट रिजेक्ट हो जाती है, उसको मैं बोल देता हूँ क्यू आउट, और यहाँ से हम कुछ वर्क डन कर लेते हैं इस तरीके से। अच्छा, हमारे पास जितनी भी हीट आ रही है वो इस तरीके से आए कि कोई भी टेम्परेचर डिफरेंस ना हो, यहाँ पर जो भी वर्किंग फ्लूइड है। तो मान लो हमारे पास इस तरीके से एक पीवी डायग्राम है, पीवी डायग्राम, इसमें मान लो मैं इस तरीके से आइसोबैरिक प्रोसेस लूँ, तो आइसोबैरिक प्रोसेस में भी हमें पता है हीट अंदर जाती है, वो हीट देनी पड़ती है उसको। कितना होता है, Q is equal to N C P delta T. अच्छा, जहाँ से हम हीट दे रहे हैं इसका टेम्परेचर तो फिक्स है, लेकिन गैस का टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ रहा है, है ना। मान लो यहाँ से हमारा ये रिजर्वायर का टेम्परेचर था और इससे मैं इसको जब हीट देता हूँ तो इनिशियली देख रहे हो कुछ टेम्परेचर का डिफरेंस है, तो ये हमारा काम ख़राब कर देगा। तो हमें एक्चुअली जो हीट ऐड करी जाएगी वो सिर्फ एक आइसोथर्मल प्रोसेस पे ही ऐड की जा सकती है। इसका मतलब heat should be added, added at T hot. अब टी हॉट पे ऐड करोगे तो ये बन जाएगा हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस, ओके। और जो हमारे पास हीट रिजेक्ट की जा रही है, हीट रिजेक्टेड, ये जो हीट रिजेक्ट हो रही है ये भी आइसोथर्मल प्रोसेस होना चाहिए, है ना। जो भी, अ, उस वक्त पीवी में जो भी प्रोसेस चल रहा था हमारे पास, क्या चल रहा है मुझे नहीं पता, लेकिन जब भी हीट निकलती है तो उस गैस का टेम्परेचर टी कोल्ड के बराबर होना चाहिए, तभी इरिवर्सिबल रहेगा। तो heat rejected should be at T cold, है ना। इसका मतलब फिर से आइसोथर्मल प्रोसेस आने वाला है।
अच्छा, जो भी टोटल हीट का एडिशन हो रहा है या रिजेक्शन हो रहा है वो इन दोनों टेम्परेचर पे ही हो रहा है। बाकी कोई भी प्रोसेस है उसमें हम हीट को चेंज नहीं करेंगे। तो प्रोसेस कौन से प्रोसेस बन जाते हैं? वो बन जाते हैं एडियाबेटिक प्रोसेस। तो हमारे पास रेस्ट प्रोसेसेस में delta Q equal to zero, इसका मतलब एडियाबेटिक। तो हमारे पास इतने ही प्रोसेसेस हैं। आइसोथर्मल और एडियाबेटिक को यूज़ करके एक प्रोसेस बनाने की कोशिश करो जो हीट इंजन हो, तो उससे हमारे पास मैक्सिमम एफिशिएंसी आ जाएगी। तो हमारे पास हिंट हमें मिल चुकी है और यहाँ पर अब मैं प्रोसेस डिज़ाइन करूँगा। देखो इस तरीके से प्रेशर है, वॉल्यूम है। आइसोथर्मल के ग्राफ कैसे होते हैं? ऐसे ऐसे आइसोथर्म्स होते हैं। पहले तो मैं दो आइसोथर्म बना लेता हूँ। एक है मेरा हायर टेम्परेचर, ये है टी एच, दूसरा है मेरा कोल्ड टेम्परेचर वाला टी कोल्ड। इस तरीके से ये था मेरा टी हॉट, ये था टी कोल्ड। हीट ऐड करेंगे हम यहाँ पर। अच्छा, हीट ऐड करेंगे आइसोथर्मल में, आइसोथर्मल में ऐड करूँगा तो देखो P V is equal to N R T होता है। इसमें हीट ऐड करनी है लेकिन टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा, क्या होगा वहाँ पर? वो वर्क डन कर देगा। Q is equal to W plus delta U होता है। हीट अगर मैं ऐड कर रहा हूँ तो वो वर्क करेगा, वर्क करेगी गैस, मतलब इस तरफ एक्सपेंशन होगा। तो हमारे पास एक प्रोसेस जो आने वाला है वो है, ठीक, ऑलराइट। हीट ऐड हो गई, उसके बाद हमें रिजेक्ट भी करवानी है टी कोल्ड पे जाके, तो उसके बाद टी कोल्ड पे जाना पड़ेगा। दूसरा प्रोसेस एडियाबेटिक हो सकता है, और एडियाबेटिक प्रोसेस हम जानते हैं कि आइसोथर्मल से थोड़ा सा स्टीप होता है ना, तो मैं यहाँ से ऐसे एडियाबेटिक प्रोसेस नहीं ड्रॉ करूँगा। यहाँ से तो मैंने स्टार्ट किया था, मान लो मैं यहाँ आ चुका हूँ, यहाँ से एडियाबेटिक इस तरफ आ जाएगा। ये आ गया हमारा एडियाबेटिक, एडियाबेटिक, ठीक। उसके बाद heat is rejected at temperature cold. यहाँ पर मैं हीट रिजेक्ट कर रहा हूँ। अगेन मैं देखता हूँ Q is equal to W plus delta U होता है। आइसोथर्मल प्रोसेस होने वाला है, डेल्टा यू की वैल्यू तो ज़ीरो है। हीट रिजेक्ट करें, Q की वैल्यू नेगेटिव आनी है, यानी वर्क भी नेगेटिव होगा, यानी कि गैस कंप्रेस होगी। तो हम यहाँ से इधर आएंगे। अब ये हम इस तरीके से आते हैं ऐसे, और उसके बाद फिर हमारे पास फिर से एडियाबेटिक प्रोसेस होगा और यहाँ से कंप्रेस इस तरीके से किया जाता है ये, और हमारे पास फिर से एडियाबेटिक एडियाबेटिक प्रोसेस आ जाता है और ये हमारी देखो एक साइकिल बन चुकी है, यही है कार्नट साइकिल। बहुत ही आसान था इसको देखना, है ना। अब इसमें ईटा कैसे पता करोगे, ईटा आप कैसे पता करोगे, वो हो जाएगी eta is equal to work done divided by Q supplied, ठीक है। एक बार फिर से समझा देता हूँ। हम चले थे डिज़ाइन करने एक रिवर्सिबल मैक्सिमम एफिशिएंसी वाला हीट इंजन, और हमारे पास कंस्ट्रेंट क्या था, वही हमारे पास एक हॉट टेम्परेचर था, दूसरा कोल्ड टेम्परेचर था, जो कि फिक्स्ड थे, है ना, ये चेंज नहीं हो सकते, इनको मैं नहीं चेंज कर सकता। फॉर एग्जांपल हमारे पास टी कोल्ड के नाम पे हमारे पास एम्बिएंट टेम्परेचर होता है, उसको मैं छेड़ थोड़ी सकता हूँ, उसमें कितनी भी हीट रिजेक्ट करूँ मैं उसको चेंज नहीं कर सकता। सिमिलरली हॉट टेम्परेचर भी कुछ होता होगा। ऑलराइट, अब मुझे इरिवर्सिबिलिटी कब आती है, जब भी हीट ट्रांसफ़र होता है बिकॉज ऑफ टेम्परेचर डिफरेंस। गर्म से ठंडे में हीट ट्रांसफ़र हो जाता है, उल्टा नहीं होता। तो रिवर्सिबल चीज़ों को रखना है तो हम हीट ट्रांसफ़र करते हैं जब टेम्परेचर डिफरेंस ज़ीरो हो। टेम्परेचर डिफरेंस ज़ीरो कैसे होगा, इसके टेम्परेचर को तो मैं चेंज नहीं कर सकता। जब भी मैं हीट ऐड करता हूँ तो गैस का या वर्किंग फ्लूइड का टेम्परेचर हॉट टेम्परेचर के बराबर होना चाहिए। हीट ऐड करने का मेरे पास एक ही तरीका बचता है, आइसोथर्मल एक्सपेंशन, ठीक। इसी तरीके से हीट रिजेक्ट जब भी मैं करूँगा तो वो लोअर टेम्परेचर पे होगी, तो हीट रिजेक्शन का भी मेरे पास एक ही तरीका बचता है, इस तरीके से आइसोथर्मल कंप्रेशन। और बचे हुए में मैं कोई भी हीट का ट्रांसफ़र नहीं करूँगा तो अपने आप वो एडियाबेटिक प्रोसेसेस बन जाता है ये, है ना। यहाँ पर देखो कुछ हीट इन आई है तो ये हो जाती है हमारी क्यू इन। यहाँ पर हमारा कुछ हीट रिजेक्ट हुई है, इस वाले प्रोसेस में हो जाएगी क्यू आउट, और हमारा ये जो एरिया है वो हो जाता है वर्क डन, तो यहाँ पर एफिशिएंसी आ जाएगी डब्ल्यू अपॉन क्यू इन। ये वाली हीट और इस वाले एरिया का रेशियो वही हमारी एफिशिएंसी होती है। डेराइव करते हैं एफिशिएंसी का फॉर्मूला एक आइडियल कार्नट साइकिल के लिए। हमने कार्नट साइकिल में देख लिया कि हमारे पास दो आइसोथर्मल प्रोसेस होते हैं और दो एडियाबेटिक प्रोसेसेस होते हैं। तो अब देखते हैं उसकी एफिशिएंसी किस तरीके से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। हमारे पास उसका पीवी इंडिकेटर डायग्राम हम सबसे पहले बनाएंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ से स्टार्ट कर देता हूँ उसका डायग्राम। हमारे पास दो आइसोथर्म्स होते हैं, ये होता है हमारा मान लो टी हॉट, और हमारे पास एक और आइसोथर्म यहाँ पे कहीं पे होगा, ये होगा टी कोल्ड, है ना। और हमारी जो साइकिल होती है यहाँ से स्टार्ट होती है, पहले आइसोथर्मल एक्सपेंशन होता है, फिर इस तरीके से हमारे पास एडियाबेटिक एक्सपेंशन होता है, फिर आइसोथर्मल कंप्रेशन होता है इस तरीके से, और फिर एक और एडियाबेटिक कंप्रेशन होता है। याद रखना बहुत आसान है, जो भी आइसोथर्म पे था वो आइसोथर्मल है, इधर जा रहे थे तो एक्सपेंशन है, इधर आएंगे तो कंप्रेशन होगा, जो आइसोथर्मल नहीं है वो एडियाबेटिक है। ठीक है, इसको मैं लिख देता हूँ आपके लिए। इनको पहले हम पॉइंट्स नाम दे देंगे A B C and D. A to B, what is A to B, जल्दी जल्दी लिखते जाओ। A to B is isothermal expansion, B to C is adiabatic expansion, C to D is, C to D क्या होता है हमारे पास, ये है आइसोथर्मल कंप्रेशन, और उसके बाद हमारे पास आ जाएगा डी टू ए, ये हो जाएगा एडियाबेटिक। क्या हो रहा है यहाँ पर, वॉल्यूम देखो कम ही हो रहा है, यहाँ से इस तरीके से आते हैं थोड़ा ऐसा बन गया एडियाबेटिक कंप्रेशन। अब हमें इसकी एफिशिएंसी कैलकुलेट करनी है, लेकिन उससे पहले मैं क्विकली आपको बता देना चाहूँगा कि ये प्रोसेस अचीव कैसे किया जाता है। हमारे पास देखो आ, कुछ सिंक बना लेते हैं हम, कुछ सोर्स बना लेते हैं। ये है हमारे पास टी हॉट, ये है हमारे पास टी कोल्ड, और यहाँ पे बीच में एक और इस तरीके से मान लो कुछ ब्लॉक रखा हुआ है जिसका कोई टेम्परेचर नहीं है, इंसुलेटर है। यहाँ पर हमारे पास इस तरीके से हमारा सिलेंडर रखा होता है जो उसमें पिस्टन लगा होता है, और साइड की वॉल्स एकदम एडियाबेटिक है। हमारा जो पिस्टन है वो भी एडियाबेटिक होता है इस तरीके से। यहाँ पे देखो पिस्टन लगा, ऊपर यहाँ पे पुली वुली कुछ मैकेनिज्म होगा तो ये पिस्टन ऊपर नीचे होगा तो वहाँ पर वो पहिया घूमने लग जाता है। ऑलराइट, ए से भी जो प्रोसेस है हॉट टेम्परेचर पे होता है ना, तो हम हॉट पे थे, हमारी गैस जो वर्किंग फ्लूइड है, सबसे पहले तो लिखो working fluid, working fluid is equal to ideal gas. ठीक, तो यहाँ पर जो आइडियल गैस है, ए से बी का जो प्रोसेस हो रहा है एक्सपेंशन का आइसोथर्मल यहाँ पर होता है, ए से बी यहाँ पर होगा। इसमें हम हीट इन ऐड करते हैं, ये हो जाती है क्यू इन, और यहाँ पे हमारी हीट रिजेक्ट होती है वो होती है क्यू आउट। ठीक, ए से बी इसमें करेंगे तो यहाँ पर ये इस तरीके से गर्म होगी, लेकिन साथ में और एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा। देखो यहाँ पर प्रेशर था कुछ, यहाँ पर प्रेशर था कुछ, प्रेशर कम हो रहा है तभी आइसोथर्मल प्रोसेस मेंटेन होगा, नहीं तो आइसोबैरिक बन जाएगा, राइट। तो हमें यहाँ पर कुछ करना पड़ेगा कि इसका प्रेशर भी कम हो। प्रेशर कम करने के लिए हम यहाँ पर इस तरीके से बहुत सारी इस तरीके से मान लो मैंने रेत रख दी है, और जैसे जैसे इसका एक्सपेंशन होएगा उसके हिसाब से मैं प्रेशर कम करता जाऊँगा। तो मैं यहाँ से सैंड गिराता जाता हूँ बाहर, है ना। Why is this done? To reduce प्रेशर, ठीक है। अगर मैं प्रेशर रिड्यूस नहीं करूँगा तो ये क्या बन जाता है, हमारा आइसोबैरिक प्रोसेस बन जाएगा, है ना। तो फिर ये आइसोबैरिक प्रोसेस होगा और यहाँ पर इस तरीके से हमारे पास हम ऐसे चले जाएंगे। तो ये हमें नहीं करना है, तो प्रेशर को कम करना ही पड़ेगा जैसे जैसे गैस एक्सपेंड होगी, ठीक है। फिर हम यहाँ से यहाँ तक आ गए। अब इस पॉइंट पे आने के बाद हमें एडियाबेटिक प्रोसेस करना है, तो हम इसको क्या करते हैं, उठा करके यहाँ पर रख देते हैं, ठीक है। और अब हमारा पिस्टन कुछ इस तरीके का बन जाता है। अच्छा देखो यहाँ से गैस एक्सपैंड हो चुकी है तो थोड़ा ये ऊपर आ चुका होगा इस तरीके से। अब मुझे करना है एडियाबेटिक एक्सपेंशन। कोई हीट का ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी हमारा पिस्टन एक्सपैंड करेगा, वॉल्यूम इधर जा रहा है। तो ये कैसे पॉसिबल है, है ना, अपने आप तो होगा नहीं। तो मुझे यहाँ पर लो प्रेशर क्रिएट करना पड़ेगा, या तो मैं इसको खींचूँ यहाँ पर इस तरीके से, वो फ्लाई व्हील होता है वो थोड़ा सा घूमने लगा, अब यहाँ से मैं हटा दूंगा तो अब इसमें कुछ इनर्शिया आ चुका है ना, तो इसके कारण वो घूमना शुरू करेगा, तो वो उसको खींच लेगा और अपने आप प्रेशर कम कर देगा। यहाँ पर प्रेशर कम कर देगा तो ये और एक्सपैंड भी होता है और वो एडियाबेटिक एक्सपेंशन होता है, क्योंकि हीट तो ट्रांसफ़र हो नहीं रही है, है ना, तो उसका गैस का टेम्परेचर अपने आप कम हो जाता है। इस तरीके से ये हो सकता है। या फिर दूसरा तरीका, मैं यहाँ से और रेत के जो पार्टिकल्स हैं, है ना, उनको और गिराता चलूँ इस तरीके से, और प्रेशर मैं यहाँ पर आकर के अगर प्रेशर कम करूँगा, देखो यहाँ पर ये प्रेशर था, प्रेशर कम करूँगा तो फिर से एक्सपैंड होएगी, और क्योंकि हीट दे ही नहीं रहा हूँ तो एक ही रास्ता बचता है उसके पास, एडियाबेटिकली एक्सपैंड करने का। ऑलराइट, एक बार अब मैं यहाँ पे आ गया हूँ, बी से सी हमारा इस स्टेज में हुआ है, ठीक। अब मैं सी पर आ गया हूँ, तो सी पर आकर के मुझे यहाँ से कंप्रेशन करना है, तो अब मैं फिर से इस पूरे सेटअप को उठा के इस पर रख दूँगा। यहाँ पर हमारे पास इस तरीके से अब होगा कंप्रेशन, ठीक है। अब जब कंप्रेशन हो रहा है तो देखो फिर से हमारे पास प्रेशर बढ़ा है। अब यहाँ पर मुझे ये जो रेत के दाने में डाल रहा था वो मुझे फिर से वापस रखने पड़ेंगे टू इंक्रीज प्रेशर, है ना। यहाँ सी से जब मैं डी पे जाता हूँ तो देखोगे प्रेशर बढ़ा है, ये हो जाता है हमारा सी से डी। ऑलराइट, और सी से डी पहुँच गया, फिर डी से फिर से एडियाबेटिक है और फिर से प्रेशर बढ़ रहा है, तो यहाँ पर जो डी से ए होता है वो भी यहीं पर होता है। तो पहले हम यहाँ पर होते हैं, फिर यहाँ रखते हैं, फिर यहाँ रखते हैं, फिर वापस यहाँ रखते हैं, फिर यहाँ रखते हैं, इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। ऑब्वियसली रियल लाइफ में ऐसा कुछ हम नहीं करते हैं, <laughs> सारी की सारी थ्योरी यहाँ होती है, फिर उसका रियल लाइफ में डेराइव करते हैं कुछ और तरीके से। इसको स्लोली किया जाता है, स्लोली, ठीक है, कौन सा वाला, आइसोथर्मल।
ठीक है। अगर फास्ट कर दोगे आइसोथर्मल वाला तो यहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंस आ जाएगा, टेम्परेचर डिफरेंस आ गया तो फिर वो रिवर्सिबल नहीं बचता, इरिवर्सिबल हो जाता है। और जो एडियाबेटिक है वैसे वो भी स्लोली करना चाहिए, लेकिन कुछ लोग बोलते हैं कि एडियाबेटिक को फास्ट कर दो, हीट ट्रांसफ़र का टाइम ही मत दो उसको, तो वो भी कर सकते हो, लेकिन उसमें कुछ और तरीके से आ, हमारे पास इरिवर्सिबिलिटीज़ आ सकती हैं, तो वो ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, उसमें जाने की हमें ज़रूरत नहीं है। अब हम एक्चुअल कैलकुलेशंस करेंगे इसकी एफिशिएंसी की। एफिशिएंसी ऑफ कार्नट साइकिल, समय आ गया है कैलकुलेशंस करें। तो सबसे पहले तो हम इसका डायग्राम बनाते हैं। हमारे पास P है, हमारे पास V है। जल्दी से दो आइसोथर्म्स बनाएंगे। ये हमारा हॉट रिजर्वायर का जो आइसोथर्म होता है उसको मैं लिख दूंगा टी हॉट। दूसरा हमारे पास कोल्ड वाला इस तरीके से होता है, ये होता है टी सी। हमारी कार्नट साइकिल कैसे होती है? पहले आइसोथर्मल एक्सपेंशन होगा, फिर एडियाबेटिक एक्सपेंशन होगा इस तरीके से, आइसोथर्मल कंप्रेशन होगा इस तरीके से, और फिर एडियाबेटिक कंप्रेशन हो जाएगा इस तरीके से। ये बन गई हमारी कार्नट साइकिल। इनके कुछ नाम दे देते हैं। ये है पॉइंट ए, यहाँ पर टेम्परेचर है टी हॉट, ये है बी, यहाँ पर भी टेम्परेचर टी हॉट, ये है सी, ये है हमारा डी। पॉइंट्स बन गए। और एक चीज़, यहाँ पर जो हीट ऐड हुई थी हमारे पास यहाँ पर आता है क्यू इन, यहाँ से होती है हमारे पास हीट आउट क्यू आउट। ओके, अब मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर हमारी एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या होगा? एफिशिएंसी हो जाएगी work done divided by heat supply. Supply कितनी करिए? सिर्फ इतनी। ये तो देखो एडियाबेटिक प्रोसेस है, यहाँ पे कोई heat supply exchange, heat exchange ही नहीं है। तो डब्ल्यू अपॉन क्यू वन हमें पता चलता है। अच्छा, इसका वर्क डन आप पता कर सकते हो कुछ? कैसे पता करोगे वर्क डन? इसका एरिया पता करो, या फिर दूसरा तरीका ये है कि मैं इस प्रोसेस का वर्क डन पता करूँ, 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 सबको ऐड करूँगा तो मुझे नेट वर्क डन पता चल जाएगा, है ना। वो भी काफ़ी लंबा प्रोसेस है। या फिर मेरे पास तीसरा तरीका है कि इस पूरी साइकिल के लिए मैं आ, हमारी फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की इक्वेशन लगा दूँ। फॉर साइकिल हमारे पास आ जाता है Q is equal to work done plus delta U. Cycle के लिए लगा है, यहाँ से शुरू हुए फिर से यहीं पे आगे घूम फिर के, हमारा डेल्टा यू की वैल्यू तो ज़ीरो होनी है, साइक्लिक प्रोसेसेस में ज़ीरो होती है। अच्छा, हमने जो हीट सप्लाई करी है इसको बताओ कितनी हो जाएगी, साइन कन्वेंशन के साथ बताना। ये क्यू इन जितना भी अमाउंट था वो मैंने ऐड किया है, ये मैंने रिजेक्ट करवाया है ना, तो ये नेगेटिव में हमें लेना पड़ेगा। साइन कन्वेंशन के हिसाब से ये जाता है Q in minus Q out is equal to work done. बहुत आसानी से आ गया, नहीं तो अभी हम यहाँ पे अलग अलग का ऐड करते तो बड़ी गड़बड़ हो जाती। यही वाले वर्क डन को यहाँ पे रख दोगे तो इससे हमारी जो एफिशिएंसी आ जाती है, एफिशिएंसी हो जाती है work done is equal to Q in, अच्छा ये भी यहाँ पर था क्यू इन था, ये हमारे पास Q in minus Q out divided by हमारे पास आ जाता है क्यू। मैं लिख सकता हूँ एफिशिएंसी इज सिंपली, यहाँ पर देखो इसको आप एक्सपेंड कर सकते हो तो आ जाता है one minus Q out upon Q in. ये हमारा एफिशिएंसी का बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला आ गया। अब हमें बस पता करना है ये क्यू इन कितनी है, ये क्यू आउट कितना है, और ये है आइसोथर्मल प्रोसेसेस। आइसोथर्मल प्रोसेसेस में हमारे पास देखो फिर से हम ए बी की बात कर लेते हैं, पहले ए बी से स्टार्ट करेंगे और प्रोसेस ए बी क्या बोल सकते हो आप ए बी के बारे में। यहाँ पर जो हीट इन है, सबसे पहले तो मैं लिख दूँ Q is equal to W plus delta U होता है। यहाँ पर डेल्टा यू ज़ीरो होगा क्योंकि एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, राइट। तो इस प्रोसेस में डेल्टा यू ज़ीरो है। वर्क डन कितना होता है आइसोथर्मल में, तो वर्क डन की वैल्यू होती है एन आर टी, टी भी कौन सा होगा, हॉट वाला टेम्परेचर यहाँ पर जो भी गैस का, N R T H L N of V two by V one, यहाँ पर आ जाएगा V B upon V A, V B upon V A, ठीक। सेम चीज़ मैं कर सकता हूँ इस प्रोसेस के लिए, ये भी तो आइसोथर्मल प्रोसेस है, सेम लॉजिक लगेगा, एग्जैक्टली सेम लगेगा। देखो यहाँ पर मैं लिख दूंगा सी से डी के लिए मैं लिख सकता हूँ Q is equal to W plus delta U। हमें पता है आइसोथर्मल प्रोसेस है तो डेल्टा यू की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। और वर्क डन आइसोथर्मल प्रोसेस में कितना होता है, वर्क डन होता है N R T L N V two by V one. T क्या है इस बार, कोल्ड टेम्परेचर, तो N R T C L N of V two by V one. Final volume ये है, इनिशियल वॉल्यूम ये था, तो ये आ जाएगा V D upon V C. Okay, तो मुझे मिल गया ये वाली हीट जो थी एक्चुअली क्यू इन, इसी को मैं लिख देता हूँ, थोड़ा सा मॉडिफाई करता हूँ, this is Q in and this is equal to Q out. अब हमारे पास ये जो फॉर्मूला था इसमें आप क्यू आउट और क्यू इन की वैल्यूज़ रख दोगे यहाँ से, है ना। क्यू आउट की वैल्यू तो ये आ चुकी है N R T C L N, लिख ही देता हूँ मैं, efficiency is equal to one minus Q out की जगह मैं लिख दूंगा ये वाली value which is equal to N R T C L N of V D upon V C divided by हमारे पास क्यू इन की वैल्यू आ चुकी है, ये ये हो जाता है N R T H L N of V B upon V A. देखो एन आर से एन आर कट गया, बड़ी सिंपल सी चीज़ मुझे यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है और इसको मैं कैसे सॉल्व कर लूँ। अब देखो यहाँ पर हमें इस प्रोसेस की इन्फॉर्मेशन का तो अभी तक मैंने यूज़ ही नहीं किया कि ये एडियाबेटिक प्रोसेस है। अच्छा, एडियाबेटिक प्रोसेस में हमें किन चीज़ों की बात करनी है, टेम्परेचर, और यहाँ पर सारे के सारे रेशियोज आ रहे हैं वॉल्यूम के, है ना। तो अब देखो मैं करने वाला हूँ for adiabatic process. Adiabatic process में क्या होता है, पीवी की पावर गामा कांस्टेंट होता है ना, पीवी की power gamma is equal to constant होता है, लेकिन मुझे वो नहीं चाहिए, मुझे टेम्परेचर्स और वॉल्यूम के बीच में खेलना है। तो मैं कर दूंगा टीवी की power gamma minus one is equal to constant. Okay, अब हमें ये इक्वेशन लगा देनी है इन दोनों प्रोसेस में और देखना ये हमारा सॉल्व हो जाएगा और इसकी वैल्यू आ जाएगी वन। अब देखते हैं कैसे आएगी। देखो ये इक्वेशन लगाऊंगा पहले मैं यहाँ पर, है ना, तो मैं लिख सकता हूँ, देखो पहले यहाँ पर इस पॉइंट के लिए ये जो भी वैल्यू आती है वो क्या हो जाती है, T H into V B की power gamma minus one is equal to T C, यहाँ पर क्या है T C into T C into V C की पावर गामा माइनस वन। यहाँ से मुझे पता चलता है कि T H upon T C is equal to क्या आ रहा है, V C upon V B की power gamma minus one. Similarly same चीज़ मैं कर दूंगा इस वाले एडियाबेटिक प्रोसेस में, दो ही तो एडियाबेटिक प्रोसेस है, दोनों में करना पड़ेगा हमें। देखो अब मैं क्या लिख दूंगा यहाँ पर, आ, इस पॉइंट के लिए मैं लिख दूंगा तो यहाँ पर आ जाएगा T C into V D की power gamma minus one is equal to, यहाँ का क्या है हमारे पास टेम्परेचर टी एच हो जाएगा T H into V A की power gamma minus one is equal to, ये बराबर हो जाता है। यहाँ से भी मुझे देखो एक रिलेशन मिलेगा, यहाँ से भी मैं लिख सकता हूँ T H upon T C की वैल्यू कुछ आ रही है, T H upon T C कितना है, T H upon T C करोगे तो आ जाएगा V D upon V A की पावर गामा माइनस वन। अब एक बात बताओ, ये T H upon T C, T H upon T C तो दोनों बराबर है, यानी कि ये वाली दोनों वैल्यूज़ बराबर आ रही हैं। इसका मतलब ये अगर थी मेरी इक्वेशन नंबर वन, ये थी मेरी equation number two, from one and two.
यहाँ से मैं क्या लिख सकता हूँ, V C upon V B is equal to V D upon V A. दोनों की पावर यहाँ पर गामा माइनस वन है, यहाँ पे भी गामा माइनस वन है, लेकिन वो सब कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास ये इक्वेशन आ जाती है। ओके, यहाँ से मैं देखता हूँ V D upon V C, देखो यहाँ से क्या आ जाता है, V D upon V C is equal to ये आ जाता है वी ए अपॉन वी। अब ध्यान से देखो, यहाँ पर V D upon V C है, यहाँ पर भी V D upon V C है, और ये V B upon V A है, ये V B upon V A नहीं आया तो उल्टा आ गया। तो यानी यहाँ पे मैंने कहीं पे एक छोटी सी गलती कर दी है, वो गलती मैंने एक्चुअली साइन कन्वेंशन में कर दी। देखो यहाँ पर हमने लिखा था क्यू आउट, और क्यू आउट की वैल्यू मैंने इसके बराबर कर दी, लेकिन ये हमारी जो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics की इक्वेशन थी, हम क्या लिखते हैं, Q is equal to W plus delta U. Work done का फॉर्मूला मैंने सही लगाया, और ये जो थी ये थी हमारी Q supplied to the gas. Sign के हिसाब से मैंने क्या बनाया यहाँ पे क्यू आउट इस तरीके से लिखा हुआ है, और ये जो एक्चुअली क्यू कैलकुलेट हुआ है वो कौन सा होता है, सप्लाइड टू द सिस्टम. तो यहाँ पर एक्चुअली मुझे एक माइनस लगाना चाहिए था इस तरीके से, ये भी मैं यहाँ पे लगा दूँगा, दिस इज़ माइनस यहाँ पे आ जाएगा। ऑलराइट, क्यू आउट आया तो यहाँ पे भी और एक माइनस इस तरीके से लगना था, ठीक है। तो अब ये माइनस लगेगा तो अब आप लॉग की प्रॉपर्टीज से देख सकते हो कि ये जो माइनस है यहाँ पे अंदर चला जाएगा तो इसकी पावर बन जाएगा माइनस वन, और फिर उसके हिसाब से आप देखोगे कि ये दोनों कैंसिल आउट हो जाते हैं, है ना। ये माइनस जो है माइनस इस तरफ जाएगा अंदर, V D upon V C की पावर जाएगी माइनस वन, तो ये बन जाता है V C upon V D, और V C upon V D बन गया, और यहाँ पे V B upon we है, तो ये दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाते हैं। हमारे पास एफिशिएंसी का जो फॉर्मूला आ जाता है वो आ जाता है वन माइनस, ये वाला माइनस तो अंदर चला गया था लेकिन ये वाला माइनस अभी भी बचा हुआ था, तो one minus T C upon T H, यही हमारा एफिशिएंसी का फॉर्मूला है। कोई बड़ी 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 कैलकुलेशंस अब हम नहीं करेंगे, हमें पता चल गया कार्नट साइकिल दो टेम्परेचर के बीच में काम करती है, हॉट एंड कोल्ड, और उसकी जो एफिशिएंसी का फॉर्मूला है वो है बहुत ही simple, one minus T C upon T H. या फिर इसी को लिखने का और एक तरीका हो जाएगा, देखो इसको मैं बोल सकता हूँ टी एच इधर चल जाएगा तो हो जाएगा T H minus T C upon T H. T H minus T C को मैं बोल दूंगा इन दोनों के बीच में कुछ टेम्परेचर डिफरेंस है, तो मैं बोल सकता हूँ is equal to delta T upon T H. तो ये फॉर्मूले बस हमें याद रखने, सारे के सारे सवाल हमारे इतने से ही हो जाएंगे। खास बात क्या है, एफिशिएंसी में गामा का कोई काम ही नहीं है, मोनो एटॉमिक, डाई एटॉमिक या कोई और कॉम्बिनेशन, बस आइडियल गैस हमको यूज़ करनी है, वो वर्किंग फ्लूइड होता है, कोई सी भी आइडियल गैस यूज़ कर लो आप इसमें और आपको एफिशिएंसी ये मिल जाएगी, जो कि सिर्फ हमारे ऑपरेटिंग टेम्परेचर्स पर डिपेंडेंट है। यहाँ पर और एक छोटी सी चीज़ जो नोटिस करने वाली है, जो बहुत जगह काम आ सकती है आपको न्यूमेरिकल्स में, कि हमारा एफिशिएंसी का फॉर्मूला है one minus T C upon T H. Efficiency का फॉर्मूला ये भी था।
अच्छा, तो इन दोनों को देख के देखो, ये जो वन के पीछे माइनस वाली टर्म है ये दोनों बराबर होंगी, राइट। तो अब मैं लिख सकता हूँ T C upon T H, है ना, this is equal to this, T C upon T H is equal to Q out upon Q in. अच्छा, पहले क्यू आउट लिखना है। क्यू आउट के बारे में देखो, क्यू आउट कौन सी वाली हीट है, जो कि कोल्डर टेम्परेचर पे हीट है, तो इसको मैं क्यू कोल्ड लिख देता हूँ और नीचे क्या आ जाएगी ये क्यू इन। क्यू इन कौन सी हीट है, जो हॉट टेम्परेचर पे हीट ऐड करी गई है, तो इसको मैं क्यू हॉट लिख देता हूँ। यहाँ से हमारे पास एक और काफ़ी इम्पॉर्टेंट रिजल्ट आ गया कि जो हीट का रेशियो होता है कार्नट साइकिल में वही टेम्परेचर का भी रेशियो होता है। तो आपको बहुत जगह ये वाला फॉर्मूला भी यूज़ आएगा, इसको भी याद रख लो। ये हमारे पास आ जाता है फाइनली। तो अब हमारे पास कुछ फॉर्मूले हैं। ये है एफिशिएंसी का, टेम्परेचर केल्विन में आएगा। ये है हमारे पास एक रेशियो जो टेम्परेचर्स और हीट को रिलेट करता है, उनके रेशियो को। बस इससे हमारे सारे के सारे सवाल सॉल्व हो जाएंगे। अब इसके क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, लेकिन ध्यान रखना जो टेम्परेचर्स की वैल्यू है वो केल्विन में होंगी, डिग्री सेल्सियस में मत रखना, वहीं गलती हो जाती है। An ideal gas heat engine is operating between 227 degrees Celsius and 127 degrees Celsius. It absorbs 10,000 joules of heat at the higher temperature. The amount of heat that gets converted into work is बहुत ही सिंपल सा हमारा क्वेश्चन है। ईटा की वैल्यू होती है one minus T cold upon T hot, T cold upon T hot. इसका यूज़ करो और बताओ कितना वर्क कन्वर्ट हुआ है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। सॉल्व करने से पहले मैं चाहूँगा कि जब भी आप हीट से रिलेटेड हीट इंजन और हीट पंप के क्वेश्चन सॉल्व करें तो हमेशा एक डायग्राम बनाएं। ये है हमारा टी हॉट और यहाँ पर होगा हमारे पास टी कोल्ड, बीच में कहीं पर हीट इंजन इस तरीके से होता है, यहाँ से हमारे पास वर्क निकलता है। अच्छा, हमें बोला क्या गया है, हॉट से जो हीट एब्जॉर्ब करी है वो कितनी है, टेन थाउजेंड जूल, तो मैं उसको टेन किलो जूल लिख देता हूँ। और हमसे पूछा है वर्क डन कितना होगा। ऑब्वियसली हमारे पास जो यहाँ दो स्टेटमेंट तो उसके हिसाब से यहाँ पर ज़रूर कुछ हीट रिजेक्ट हुई होगी। और हमें एफिशिएंसी का फॉर्मूला पता है, efficiency is equal to one minus T cold upon T H. इन दोनों में से कोल्ड टेम्परेचर कौन सा है देख के बता सकते हो, वो है वन ट्वेंटी सेवन डिवाइडेड बाय नीचे आ जाएगा टू ट्वेंटी सेवन।
और यहीं पे गलती हो जाएगी कि ये है डिग्री सेल्सियस में, इनको केल्विन में लेके आओ। तो यहाँ पे कर दूँगा मैं plus two seventy three divided by plus two seventy three, है ना। अभी हो चुका है केल्विन में। तो इसकी वैल्यू क्या आ जाती है, वन माइनस ये हो जाता है four hundred upon five hundred which is equal to one minus four by five, यानी कि वन बाई फाइव। एफिशिएंसी आ जा रही है हमारी सिर्फ ट्वेंटी परसेंट। तो जितने भी हीट एब्जॉर्ब करी है उसका सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही वर्क बनेगा। तो work done is equal to efficiency multiplied by heat absorbed, है ना। तो वो हो जाता है point two into ten kilo joule which is equal to two thousand joule. Option number A is the correct answer. बहुत ही आसान था, सारे क्वेश्चंस ही इसी तरीके के होते हैं हीट इंजन्स में। और एक क्वेश्चन देखते हैं, ये एक इंटरेस्टिंग सवाल है। The efficiency of a heat engine working between a heat source and a heat sink is one by six. तो हमारे पास एक हीट सोर्स है, यहाँ पर था टी एच और यहाँ पर कहीं था हमारे पास टी सी। इनके बीच में हमारे पास एक हीट इंजन इस तरीके से काम करता है, वर्क निकाल देता है यहाँ पर। ऑल राइट, इसकी एफिशिएंसी कितनी दी हुई है? Efficiency is equal to one by six. If the temperature of the sink is reduced by sixty two degree Celsius, its efficiency gets doubled. तो हमने सिंक का टेम्परेचर हाफ कर दिया, ये हमारा टी एच उतना ही था और अभी भी हमारा वर्क यहाँ पर इस तरीके से निकलेगा। और यहाँ पर जो सिंक का टेम्परेचर है यानी कि टी कोल्ड, उसको हमने रिड्यूस कर दिया है कितना, सिक्सटी टू डिग्री सेल्सियस से। तो उसको मैं टी सी डैश बोल देता हूँ। अब हमारी एफिशिएंसी कितनी हो जाती है, डबल हो जाती है, यानी कि टू बाय सिक्स हो जाती है। तो हमें क्या बताना है, what is the temperature of the heat source. हमें टी एच पता करना है। हमारे पास देखो एक ही फॉर्मूला है, फॉर्मूला क्या है, efficiency is equal to one minus T C upon T H. ये आपको फॉर्मूला लगाना है दोनों बार, है ना, और आपका आंसर आ जाएगा। तो वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखो बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन यहाँ पर हम एफिशिएंसी का थोड़ा सा मॉडिफाइड फॉर्मूला यूज़ करेंगे, T H minus T C upon T H. Basically ये क्या हो जाता है हमारा delta T upon T H, eta की वैल्यू ये आ जाती है। देखो फर्स्ट केस में हमारे पास एफिशिएंसी कितनी थी, one by six is equal to initially delta T जो भी था divided by T H. This is equation number.
इस केस में क्या बोल सकता हूँ मैं, एफिशिएंसी हो गई है double, two by six is equal to, अच्छा यहाँ पे मैंने टेम्परेचर कम किया है तो इन दोनों के बीच में जो भी डेल्टा टी था वो एक्चुअली बढ़ गया होगा, है ना। अब इनके बीच में देखो गैप बढ़ गया है टेम्परेचर का। यहाँ पे मैं लिखूंगा फाइनली जो मेरे पास delta T plus sixty two आ जाएगा टेम्परेचर डिफरेंस, जो भी ये टेम्परेचर डिफरेंस था इनिशियली इसका मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। और डिनोमिनेटर में क्या आएगा, वो तो आता है हॉट का टेम्परेचर, तो उसमें तो कोई चेंज नहीं है, तो ये टी एच का टी एच ही रहेगा। This is equation number two. अब आप एक काम करो, यहाँ पर इन दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दो तो उससे ये टी एच वाली टर्म कट जाएगी। हम कर देंगे वन डिवाइडेड बाई टू, तो हमारे पास आ जाता है लेफ्ट हैंड साइड पे one divided by two is equal to right hand side पे आ जाता है delta T upon delta T plus sixty two. Solve करने जाओ तो यह आ जाता है delta T plus sixty two is equal to two times delta T. यहाँ से हमें पता चलता है delta T is equal to sixty two degree Celsius, या फिर एक्चुअली आंसर आएगा वो सिक्सटी टू केल्विन में आता है, लेकिन डिफरेंस है ये, तो सेल्सियस में हो डिफरेंस या केल्विन में हो सेम ही चीज़ है। ओके, अब हमें पता करना है टी एच, तो हमें आंसर सिक्सटी टू ये नहीं मार्क कर देना, हमसे पूछा है कि what is the temperature of the heat source, तो यहाँ पर मैं यूज़ कर लूँगा फॉर्मूला और टी एच की वैल्यू आ जाती है six time delta T which is equal to six into sixty two. और अब की बार हमारा आंसर डिग्री सेल्सियस में नहीं आएगा, अब केल्विन में ही आएगा, क्योंकि ये एक एब्सोल्यूट टेम्परेचर है, ये टेम्परेचर डिफरेंस था। ओके, इसकी वैल्यू आ जाती है sixty into six three sixty, three seventy two kelvin. Three seventy two kelvin हमारा आंसर है, नहीं सारे के सारे डिग्री सेल्सियस में ऑप्शन है, तो माइनस टू सेवेंटी थ्री कर दोगे तो ये आ जाता है हमारे पास actually ninety nine degree Celsius. Option number C is the correct answer. बहुत ही अच्छा सवाल था, है ना। यहाँ पर ये हमारे पास दो इक्वेशन आ जाती है, छोटा सा मॉडिफाइड हमने एफिशिएंसी का फॉर्मूला यूज़ किया, फटाक से हमारा आंसर आ गया। हीट पंप्स, हीट पंप क्या होते हैं, नाम से पता चल रहा है वो हीट को पंप कर देते हैं, हीट से चलने वाले पंप नहीं। हीट से चलने वाला पंप एक्चुअली हीट इंजन ही रहेगा, क्योंकि वो हीट को as a energy source use कर रहा है, उससे कुछ काम कर दे रहा है, तो वो तो हीट इंजन बन गया। हीट पंप पानी को वजह से पंप करते हैं ना, नीचे से ऊपर पहुंचाते हैं, अपने आप तो पानी नीचे से ऊपर नहीं जाता, उसको पंप करना पड़ता है। ऐसे लिए हीट भी अपने आप कोल्ड टेम्परेचर से हाई टेम्परेचर पे नहीं जाती, उसे पंप करना पड़ता है। कहाँ देखते हैं हम ये, हमारे रेफ्रिजरेटर्स में, है ना। रेफ्रिजरेटर के अंदर ठंडक होती है, बाहर गर्मी होती है, और उसमें हम कोई नई चीज़ रख देते हैं तो यहाँ पर गर्म होती है वो, लेकिन उसमें से हीट निकाल करके वो बाहर फेंक देता है और यहाँ पर सब कुछ ठंडा रहता है। हीट को पंप किया जा रहा है लोअर टेम्परेचर से हायर टेम्परेचर पे। अभी किस तरीके से काम करता है देखो, हमें पढ़ने हैं ideal reversible heat engines and heat pumps. तो एक्चुअली जो हमारा हीट इंजन होता है वो रिवर्सिबल है, और उसी को आप उल्टे डायरेक्शन में चला दोगे तो वो बन जाता है हमारा हीट पंप। देखते हैं कैसे।
हमारे पास देखो एक होता था यहाँ पर इस तरीके से टी हॉट, और मान लो यहाँ पर होता था हमारे पास टी कोल्ड। यहाँ पर हमारे पास एक हीट इंजन इस तरीके से लगा था, यहाँ पर थोड़ी सी हीट एब्जॉर्ब करी जाती थी, कुछ रिजेक्ट कर दी जाती थी, यहाँ से हमें मीनिंगफुल वर्क मिलता था। हम क्या बोलते थे यहाँ पर, Q1 है, ये है हमारे पास Q2 और हमें कुछ वर्क मिला है। ऑलराइट, इसी प्रोसेस को अगर मैं उल्टा कर दूं, क्योंकि रिवर्सिबल है, है ना, अब मैं यहाँ पर कुछ वर्क ऐड करता हूँ इस तरीके से, और यहाँ से इस तरफ हीट जाती है, ये इस पर हो जाएगी Q1 और ये इस तरफ निकलेगी Q2। थोड़ा यहाँ पर कंफ्यूजिंग हो सकता है, Q1 Q2 हो गया, तो मैं यहाँ पर इसको लिख देता हूँ Q in, this is Q out. ठीक, हमारा फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics हमेशा वैलिड होता है। तो देखो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, हीट जो अंदर आई है वो बाहर जाने वाली एनर्जी के बराबर होगी। फर्स्ट लॉ के हिसाब से मैं यहाँ पे क्या लिख दूंगा, Q in is equal to Q out plus W. क्या यहाँ पर भी फर्स्ट लॉ वैलिड होगा? ऑफ कोर्स होगा। यहाँ पर जो हीट इस तरफ जा रही है और ये हमने वर्क ऐड किया है, दोनों मिलकर के Q2 के बराबर होने वाले थे। यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, work plus Q1 is equal to Q2। बहुत ही सिंपल। हीट इंजन के केस में हम एफिशिएंसी डिफाइन करते थे, क्या होती थी, एफिशिएंसी इज इक्वल टू हमारे पास कितना वर्क हुआ है डिवाइडेड बाय कितनी हीट हमने सप्लाई करी है। अच्छा, यहाँ से देखो वर्क होता था Q in minus Q out, है ना, तो होता है Q in minus Q out divided by हो जाता था Q in, और इसकी वैल्यू हो जाती थी one minus Q out upon Q in. और हमने डेरिवेशन से देखा था ये था one minus T cold upon T hot. Similarly यहाँ पर, यहाँ पर भी देखो हम कुछ चीज़ डिफाइन कर सकते हैं एफिशिएंसी जैसी, है ना। एफिशिएंसी अगर आप निकालना चाहो तो यहाँ पर भी ऐसी कैलकुलेशन करोगे, ऐसा कुछ रिजल्ट आप निकाल सकते हो। लेकिन यहाँ पर एफिशिएंसी पता करना हमारा इंटरेस्ट नहीं है। हम क्या पता करना चाहते हैं, हमसे बोला जाएगा मुझे इतनी हीट निकालनी है, उसके लिए कितना वर्क मैं दे दूँ, है ना। यहाँ पर हम इन दोनों के रेशियोज़ को देखते थे, अब हम इन दोनों के रेशियोज़ को बात करेंगे। तो यहाँ पर मुझे एक नई टर्म डिफाइन करनी पड़ेगी। कैसी टर्म होगी वो, मान लो मैं यहाँ से एक जूल वर्क करता हूँ और उसके कारण यहाँ से पाँच जूल एब्जॉर्ब होती है और यहाँ पर सिक्स जूल ऊपर चली जाती है।
तो मैं क्या बोलूँगा, मैंने वन जूल दिया, उससे मुझे फाइव जूल, हमें तो यहाँ ठंडा करने वाली हीट से मतलब है, ये क्या हो रहा है, ये तो हमारे काम की नहीं है, हम काम तो ठंडा करना चाहते हैं ना, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। तो मैं बोलूँगा वन जूल से फाइव जूल हीट एक्सट्रैक्ट हो गई। तो मैं बोलूँगा यार इसकी परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया है कि वन जूल देता हूँ और फाइव जूल एक्सट्रैक्ट हो जाती है। तो यहाँ पे हम डिफाइन करते हैं कोफिशिएंट, कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, है ना, जिसको बीटा से डिफाइन किया जाता है। सीओपी भी आप इसको लिख सकते हो, coefficient of performance is equal to हमने कितनी एनर्जी निकाल दी और कितना हमने वर्क किया था उसका रेशियो वो हो जाता है क्यू वन अपॉन डब्ल्यू। अब इसको सिंप्लीफाई करना है, तो इसको सिंप्लीफाई कैसे करूँ, यहाँ से मैं लिख दूंगा work done is equal to Q two minus Q one, तो ये हो जाता है Q one upon Q two minus Q one. और यहाँ पर भी आप सेम डेरिवेशंस कर सकते हो, आपको सेम रिजल्ट मिल जाएगा। और वो रिजल्ट एक्चुअली क्या होता है, ये देखो ये क्यू वन क्या है, कोल्ड वाले टेम्परेचर से हीट ली गई थी, तो क्यू वन क्या है, कोल्ड वाले टेम्परेचर से हीट ली थी, तो यहाँ पे आ जाता है हमारे पास टी सी। क्यू टू क्या है, जो हॉट रिजर्वायर पे हीट छोड़ी गई है वो हो जाता है हमारे पास T H minus T C. तो सी ओ पी की वैल्यू हो जाती है, देखो इसको मैं लिख दूंगा temperature of cold upon delta T, efficiency की वैल्यू हो जाती है delta T upon T hot. यही दो हमारे सबसे ज़्यादा काम के फॉर्मूले हैं, आपको बस ये दो फॉर्मूले याद रखने हैं। अच्छा, हमारे पास ये देखो टी हॉट और टी कोल्ड के बीच में ऑपरेट कर रहे हैं, आप एक्चुअली ईटा और बीटा दोनों के बीच में भी रिलेशन ला सकते हो। आप इसको डेराइव करोगे तो आ जाएगा beta is equal to one minus eta upon eta, है ना। अगर सेम ही हीट इंजन को मैं कन्वर्ट कर दूँ हीट पंप में तो मेरे पास ये वाला रिलेशन वैलिड होता है। आपको फिर से मैं याद दिलाना चाहूँगा, हमारे पास था एक केल्विन प्लैंक स्टेटमेंट, वो बोलता है कि पूरी की पूरी हीट एनर्जी को हम वर्क में कन्वर्ट नहीं कर सकते, थोड़ी सी हीट हमें इधर रिजेक्ट करनी पड़ेगी। और दूसरा था हमारा क्लॉशियस स्टेटमेंट, वो बोलता है कि हमारी हीट अपने आप कोल्ड से हॉट में ट्रांसफ़र नहीं होगी, हमें कुछ एक्स्ट्रा वर्क उसमें ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें सेकेंड लॉ की एप्लीकेशन देखने को मिलती है। हमारे को सिर्फ ये दो फॉर्मूले याद रखने से हमारे सारे के सारे सवाल सॉल्व हो जाएंगे। बहुत ही आसान ये फॉर्मूले हैं ना, डेरिवेशन हमने कर ही लिया, अब कुछ क्वेश्चन सॉल्व करते हैं।
At an ambient temperature of 42 degree Celsius, a refrigerator can maintain 2 degree Celsius inside its closed chamber by absorbing 200 joule per second from the perishable products. How much electric power does it consume? बड़े भारी भारी शब्दों का यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है, तो देख के लग रहा है क्वेश्चन बड़ा मुश्किल है, लेकिन एक्चुअली बहुत आसान है। इस तरह के जब भी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम हमेशा डायग्राम बनाएंगे। हमारे पास हमेशा एक टी हॉट होता है जो कि इस केस में है 42 डिग्री सेल्सियस, और हमेशा एक टी कोल्ड होगा जो है इस बार 2 डिग्री सेल्सियस। क्या मैं इसको केल्विन में कन्वर्ट कर लूँ? नहीं तो मेरी गलती यहीं हो जाएगी। सबसे पहले इसको केल्विन में कन्वर्ट करोगे 273 प्लस 42 करोगे तो 275, 5 9 1 1 5 315 केल्विन हमारे पास यहाँ जाता है, ये जाता है 275 केल्विन। ओके, इस बार हमारा रेफ्रिजरेटर है यहाँ पर, तो इस तरीके से रेफ्रिजरेटर होगा। इसमें हम कुछ वर्क करते हैं, उसके कारण यहाँ से हीट ऊपर जाती है और फिर इस तरीके से ऊपर जाती है। अब लिखा है यहाँ पे पेरिशेबल। पेरिशेबल क्या होता है? कोई भी जो चीज़ पेरिश हो जाए, है ना, तो हमारे केस में हम जब बात करते हैं तो फल सब्जियाँ वो सड़ जाते हैं थोड़े टाइम बाद, तो उनको हम फ्रिज के अंदर रखते हैं। उन पेरिशेबल से 200 जूल पर सेकेंड एब्जॉर्ब करता है यहाँ पर। ये है हमारा 200 जूल पर सेकेंड। तो इस बार एक्चुअली हमें हीट एनर्जी नहीं दी है, हीट एनर्जी पर सेकेंड की टर्म्स में हमसे बात कर ली है। तो रेशियोज तो सेम ही रहने वाले हैं ना, एक सेकंड में बस वो बात कर रहे होंगे हम। ऑलराइट, हमसे पूछा गया है कि how much electric power does it consume, तो हमें यहाँ पर वर्क पता करना है। ऑलराइट, क्या मुझे पता है बीटा की वैल्यू वो क्या होती है, फॉर्मूला क्या है? वो होता है टेम्परेचर डिवाइडेड बाय डेल्टा। कौन सा वाला टेम्परेचर है, टी हॉट है या टी कोल्ड है? याद रखने का तरीका बताता हूँ। बीटा होता है रेफ्रिजरेटर्स के लिए, रेफ्रिजरेटर में हम चीज़ें ठंडी करते हैं तो यहाँ पे एक्चुअली टी सी होता है। तो ये हमारे पास फॉर्मूला है। जल्दी से मैं बीटा की वैल्यू निकाल लेता हूँ। तो बीटा की वैल्यू हो जाती है टी सी है हमारा 275 केल्विन में आएगी ये वैल्यू, राइट, और डेल्टा टी है हमारे पास 40 केल्विन। यहाँ से इसकी वैल्यू जो भी आ जाएगी, चलो अभी इसको ऐसे ही रहने देते हैं। ऑलराइट, अब मुझे हमारी पावर यहाँ की पता करनी है। अगर ये एक पावर है, ये है ना 200 जूल पर सेकेंड क्या होता है, 200 वॉट है, और ये हमारे को पता करना है। बीटा एक्चुअली होता क्या है, बीटा कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस, वो क्या होता है, यहाँ से जो पावर एक्सट्रैक्ट करी है और ये जो हम कहते हैं उसका रेशियो होता है, है ना। कितने पावर में कितना ज़्यादा मुझे यहाँ पर एब्जॉर्ब करने को मिल रहा है, राइट। मैं ये लिख दूंगा this is equal to beta is equal to Q absorbed divided by work which is equal to, अगर मैं पर सेकंड की बात कर दूँ तो ये हो जाता है 200 डिवाइडेड बाय पावर, इसकी जो भी पावर है, और इसकी वैल्यू आ जाती है हमारे पास 275 डिवाइडेड बाय 40। तो यहाँ से पावर की वैल्यू आ जाती है सीधे सीधे 200 into forty divided by 275 which is approximately equal to 29.1 watt. तो ये एक्चुअली बहुत ही कम पावर कंज्यूम कर रहा है, सिर्फ लगभग 30 वॉट की हम पावर सप्लाई करते हैं और उससे यहाँ से 200, अ, वॉट एब्जॉर्ब हो जाता है। अब इसमें आपसे और एक सवाल पूछा जा सकता है कि भाई यहाँ पर रिजेक्ट कितनी हो रही है, रिजेक्ट कितनी हो रही होगी, यहाँ से जो पावर आई, यहाँ से जो पावर आई वो यहाँ पर गई है, तो उसका टोटल आंसर आएगा 229.1 वॉट रिजेक्ट करी जा रही है। इस तरीके से भी आपसे सवाल पूछे जा सकते थे। हमेशा इस तरीके से डायग्राम बनाओ, कन्फ्यूजन नहीं होगा। फॉर्मूला याद रखना है, बीटा होता है, बीटा होता है टी अपॉन डेल्टा टी, क्योंकि बीटा में हम ठंडा कर रहे हैं तो टी कोल्ड यूज़ किया जाएगा। ईटा होता है एफिशिएंसी, वो होता है डेल्टा टी अपॉन टी। यहाँ पर हम हॉट चीज़ से एनर्जी लेते हैं तो ये टी एच हो जाता है। यही दो फॉर्मूले हैं, सारे सवाल ऐसे ही सॉल्व हो जाएंगे। एक और बहुत ही अच्छा सवाल, तो कॉन्सेप्ट तो सेम ही लगने वाले हैं। अब क्या होता है उस कॉन्सेप्ट के आगे से सवाल मॉडिफाई किया जाता है। देखो, a Carnot engine with an ideal gas as the working fluid is operated backwards to freeze water at 0 degree Celsius. इस लाइन से हमें सीधे से एक चीज़ पता चलती है, डायग्राम ज़रूर बनाएंगे कि हमारा जो टी कोल्ड है वो है 0 डिग्री सेल्सियस या फिर 273 केल्विन, इसको हम लिख देंगे। If the outside temperature is 20 degree Celsius, तो चलो हमें हॉट टेम्परेचर भी मिल गया 20 degree Celsius which is equal to 273, 83, 293 Kelvin. And the engine is driven by a 200 watt electric motor. हम्म, तो यहाँ पर जो हमारे पास इंजन चल रहा था, इंजन बेसिकली हीट इंजन था और उसको कन्वर्ट कर दिया है रेफ्रिजरेटर में, तब वो रेफ्रिजरेटर चल रहा है हमारा 200 वॉट मोटर से। Alright, find the amount of water frozen per minute, ये पार्ट इनने थोड़ा सा एक्स्ट्रा कर दिया। ऑलराइट, तो पहले यहाँ पर हम सिंपल सा डायग्राम बनाते हैं। हमारे पास यहाँ से कुछ क्यू एब्जॉर्ब्ड होगी और यहाँ पर हमारे पास क्यू रिजेक्टेड होगी। ओके, सबसे पहली चीज़ तो मैं बीटा डिफाइन कर देता हूँ। बीटा क्या होता है, ये होता है हमारे पास T divided by delta T. T कौन सा होता है, कोल्ड वाला है ना, T C upon delta T. इसकी वैल्यू आने वाली है 273 अपॉन डेल्टा टी की वैल्यू कितना है, देखो 0 degree Celsius 20 degree Celsius, difference is 20 kelvin का ये आ गया। अब यहाँ से कुछ पावर एब्जॉर्ब हो रही है, है ना, पावर एब्जॉर्ब।
Power absorb divided by 200 watt क्या चीज़ है? इसका रेशियो डिवाइडेड बाय दिस, ये रेशियो क्या होता है? यही तो होता है हमारा coefficient of performance. This is equal to beta which is equal to two seventy three upon twenty. जब आप ऐसे डायग्राम बना लोगे तो आपको पता चल जाएगा बीटा क्या होता है। एक जूल मारते हैं, पाँच जूल खींच लेता है, beta is equal to five divided by one. यहाँ पर पावर जो एब्जॉर्ब हो रही थी divided by two hundred, power absorb divided by two hundred, वही हमारा बीटा होना चाहिए था। ये हमारे पास आ गया। ऑलराइट, तो यहाँ से मैं पावर एब्जॉर्ब पता कर सकता हूँ, P is equal to two seventy three multiplied by two hundred divided by twenty, तो ये कट जाता है हमारे पास टू और ये आ जाता है टू सेवन थ्री ज़ीरो वॉट, क्योंकि ये वॉट में था तो ये भी वॉट में। अब मुझे इतने वॉट मिल रहा है, पता करना है आप कितना वाटर हमारा फ्रीज हो रहा है पर मिनट। तो बहुत ही आसान है, यहाँ पर देखो हमें 80 कैलोरी पर ग्राम कुछ दी गई है वैल्यूज़, तो इसको मैं जूल पर सेकंड को कैलोरी पर सेकंड में ले आता हूँ। इतने एक्चुअली वॉट को मैं लिख देता हूँ joule per second is equal to calorie में कितना हो जाएगा, इसको 4.2 से डिवाइड कर दो तो हो जाएगा two seven three zero divided by four point two calorie per second. अब यहाँ पर हमें लगाना है कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। जितनी एनर्जी यहाँ से चूसी जा रही है, खींची जा रही है, वो किसके बराबर होगी? Latent heat of fusion multiplied by her second कितना मास कन्वर्ट हो जा रहा है आइस में। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा एम डॉट, या उसको एम डॉट लिख दो कुछ भी, मास की जो रेट है M dot multiplied by latent heat of fusion is equal to जो भी हमारी पावर एब्जॉर्ब आई है। तो यहाँ से मास की जो वैल्यू आ जाती है एम डॉट की हो जाती है power upon L F, power की वैल्यू है two seven three zero divided by four point two calorie per second. L F की वैल्यू क्या है हमारे पास एट्टी कैलोरी पर ग्राम। यहाँ से देखो यूनिट्स भी अपने आप ये कट जाता है, हमारे पास आंसर आने वाला है ग्राम पर सेकंड में। और इसकी न्यूमेरिक वैल्यू आप सॉल्व करोगे तो ये कितना आ जाता है, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, ये एक्चुअली आ जाता है sixty five upon eight gram per second. क्या ये हमारा आंसर हो गया? अभी नहीं आया। हमसे पूछा है फ्रोज़न पर मिनट। अब इससे पर मिनट की बात करो, per minute is equal to sixty five upon eight multiply कर दो, ये कितना था, एक सेकंड में इतने ग्राम होता है ना, सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर देंगे मिनट में आ जाएगा, तो इसकी न्यूमेरिक वैल्यू आ जाती है four eighty seven point five gram per minute. अगर हमारे पास इन टेम्परेचर्स के बीच में रेफ्रिजरेटर ऑपरेट हो रहा है और 200 वाट उसको पावर दी जा रही है, तो हर मिनट लगभग आधा किलो बर्फ़ जम सकती है।
Last topic देखते हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मज़ेदार। और इसमें क्या करना है, हमें कार्नट इंजन को सीरीज़ में लगा देना है। सीरीज़ में कैसे लगाओगे? सीरीज़ में तो सेल रेजिस्टेंस कैपेसिटेंस लगाए जाते हैं, सब कुछ लगा सकते हैं हम सीरीज़ में। तो देखो इसको नाम से ही देख के हमें पता चल जा रहा है कि हमारे पास मान लो यहाँ पर कोई टी हॉट था इस तरीके से, और उसके बाद था यहाँ पर कुछ टी कोल्ड, और इनके बीच में हमारे पास एक कार्नट साइकिल इस तरीके से इंजन काम करता है। यहाँ से हीट आती है हमारी Q1, यहाँ से हीट रिजेक्ट होती है Q2, और यहाँ पर इस तरीके से वर्क निकलता है। अब इससे सीरीज़ में एक और हमें कार्नट इंजन लगाना है तो कैसे लगाओगे? देखो यहाँ पर जो हीट है उस हीट को आप डाल दो किसी और इंजन के इनपुट पे, इससे भी कुछ वर्क निकलेगा और इससे फिर से कोई और हीट रिजेक्ट होगी, है ना। ये हो जाता है अब हमारे पास टी सी, और इसको हम बोलेंगे बीच में ना तो टी मिडिल या टी एम, आप इसकी वैल्यू रख दो। ऑलराइट, ये बन जाता है डब्ल्यू वन, ये बन जाता है डब्ल्यू टू। ओके, मुझे बताओ यहाँ पर हीट जा रही है क्यू टू और ये वाली हीट, क्या ये दोनों बराबर होंगी? यस, क्योंकि यहाँ पे एनर्जी कंजर्व करोगे, यहाँ से जितनी हीट रिजेक्ट हुई है उतनी हीट तो ये एब्जॉर्ब करेगा, तो ये भी होता है हमारे पास क्यू टू और ये हो जाता है मान लो हमारे पास क्यू थ्री। हमें क्वेश्चन दिया गया है कि अगर ये वाला टेम्परेचर है 800 केल्विन और ये वाला टेम्परेचर है 300 केल्विन, तो हमें पता करना है फाइंड टी एम। टी एम कैसे पता करें? कुछ भी हो सकता है टी एम की वैल्यू, इन दोनों के बीच में कोई सी भी वैल्यू हो सकती है, वो 500 केल्विन भी हो सकता है, फोर हंड्रेड केल्विन भी हो सकता है। अगर मैं टेम्परेचर की वैल्यू बदलता जाऊंगा तो ये वर्क की बदली मतलब वैल्यू बदलेगी, ये वाली भी वैल्यू बदलेगी। क्यों? क्योंकि इन दोनों की एफिशिएंसीज फिर बदल जाएंगी, है ना। तो मुझे टी एम पता करना है इफ़ हमें दिया गया है कि W one is equal to W two, यहाँ से जो वर्क निकलता है और यहाँ से जो वर्क निकलता है अगर दोनों बराबर हैं तो बताओ टी एम की वैल्यू कितनी है। तो किस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है? देखो हमें बोला गया है W one is equal to W two, तो डब्ल्यू वन क्या हो जाएगा, इसकी जितनी भी एफिशिएंसी है उसको मैं बोल देता हूँ दिस इज़ ईटा वन, इसकी एफिशिएंसी को बोल दूँ मैं दिस इज़ ईटा टू, है ना। अब यहाँ पर हम एक चीज़ कर सकते हैं, देखो एक तरीका ये होगा कि W one is equal to W two करना है। डब्ल्यू वन को मैं क्या लिख दूंगा, डब्ल्यू वन है Q one times eta one, तो ये हो जाता है Q one times eta one. W two हो जाता है Q two into eta two, है ना, ये हो जाएगा Q two into eta two.
फिर आप Q2 को भी लिख सकते हो, Q2 क्या हो जाएगा, हो जाएगा Q1 into one minus eta one. क्यों? क्योंकि यहाँ से इतनी हीट इधर गई है, बची हुई ये है, तो वही तो हमारा Q2 बनता है। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन हो जाएगी। उससे अच्छा यहाँ पर हम आसान तरीका लगाएंगे। देखो ये W1 is equal to W2 हमें पूछा गया है। W1 क्या है? W1 है हमारा Q1 minus Q2, है ना, W1 है Q1 minus Q2, वही तो W1 है, is equal to Q2 minus Q3। इन दोनों को आप डिवाइड कर दो Q2 से, इधर भी डिवाइड कर दो, इधर भी डिवाइड कर दो, तो ये इस तरफ क्या बन जाता है, आता है Q1 upon Q2 minus one is equal to one minus Q3 upon Q2। यहाँ से हमारे पास आ जाता है देखो Q1 upon Q2 plus Q3 upon Q2 is equal to two. अब इसको कैसे सॉल्व करें? देखो इसको सॉल्व करने का बहुत आसान तरीका है। हमारे पास ये जो हीट के रेशियोज़ हैं एक्चुअली इन टेम्परेचर्स के रेशियो होते हैं। जैसे Q1 upon Q2 जो है वो एक्चुअली Q1 कहाँ से है, TH से, Q2 कहाँ गया है, TM से। इसको आप लिख सकते हो this is equal to Q1 आया है TH से, Q2 गया है TM से, प्लस यहाँ पर कैसे लिखोगे, यहाँ पर आप लिख दोगे Q3 कहाँ गया है, TC में, Q2 कहाँ से आया है, TM से, तो जाएगा TC upon TM is equal to two. अब आपका सवाल उठेगा ये कैसे? तो कार्नेट हीट इंजन के एफिशिएंसी के डेरिवेशन में हम देखते हैं कि जो हीट का रेशियो होता है वही एक्चुअली टेम्परेचर्स का भी रेशियो होता है। कैसे होता है इसको जल्दी से मैं आपको डेराइव करके दिखा देता हूँ। हमारे पास किसी भी हीट इंजन के लिए जो एफिशिएंसी होती है, मान लो इसकी मैं बात करूँ, एफिशिएंसी क्या होती है, वो हो जाती है W1 upon heat supply जो होती है Q1 है ना, heat work upon heat. Alright, work को क्या लिख सकता हूँ मैं, Q1 minus Q2, इसको लिख दो जल्दी से, Q1 minus Q2 divided by Q1 which is equal to one minus Q2 upon Q1। Okay, अच्छा हमने डेराइव किया था एफिशिएंसी का formula one minus T cold upon T hot होता है। इस पर्टिकुलर केस में हमारे पास टी कोल्ड क्या है, टी एम, टी हॉट तो टी हॉट है, यहाँ से आ जाता है this is T M, right. यहाँ से आप देखो Q two upon Q one is equal to T M upon T H. हमसे Q one upon Q two पूछा था तो वो होता है T H upon T one. इस तरीके से आप रिप्लेस कर सकते हो, यहाँ से आ जाता है Q one upon Q two is equal to T H upon T M. Same चीज़ आप यहाँ पर करोगे इस साइकिल के लिए तो आपको ये पता चल जाएगा। ऑल राइट, तो अब हम यहाँ से आगे बढ़ेंगे। T H plus T C, T H कितना है एट हंड्रेड, टी सी कितना है थ्री हंड्रेड, दोनों को ऐड करोगे तो ये वाली वैल्यू हो जाती है eleven hundred divided by T M is equal to two. T M की वैल्यू आ जाती है eleven hundred divided by two which is equal to five five zero kelvin. तो ये एक्चुअली बहुत ही अच्छा सवाल था। अगर ये जो बीच का टेम्परेचर है उसकी वैल्यू 550 केल्विन है तो यहाँ पर जो वर्क निकलेगा और यहाँ पर जो वर्क निकलेगा दोनों की वैल्यू बराबर आती है। अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा मॉडिफाई कर देता हूँ, जो आपके लिए होमवर्क है। आपको बताना है find T M if eta one is equal to eta two. ये आपके लिए एक्चुअली होमवर्क हो जाता है। Homework find T M if eta one is equal to eta two. और इसी के साथ आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, सब लोग आ जाओ, सब लोग आ जाओ, अरे आ जाओ।
के साथ जी हाँ भाई और बहनों आइए मनाते हैं आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का अमृत महोत्सव मनाने के लिए सब आजाद हो रहे हैं एक साथ।
सब आजाद हो रहे।
आप, आप थोड़ा लेट आजाद हो गए। <laughs> Pack up!